हाय गाइस, सो आज का session बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है उन स्टूडेंट्स के लिए जो JEE Advanced देने वाले हैं और ये सोचते हैं कि मैथमेटिक्स का पेपर बहुत ज्यादा टफ आता है। आज स्टैटिस्टिकली मैं आप लोगों को कुछ चीजें बताऊंगा। 2018 की पूरी जो JEE Advanced की रिपोर्ट है वो हम लोगों ने पढ़ी और उसके बेसिस पर हमने ये चीज निकाला कि कौन से questions ऐसे थे जिनको सेलेक्ट किया जा सकता था। और सबसे पहले मैं कॉन्टेक्स्ट सेट करूंगा आप लोगों के लिए कि ये इंफॉर्मेशन क्यों जरूरी है, क्यों इतनी ज्यादा ये इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। तो इस वीडियो को प्लीज एंड तक आप लोग देखिएगा, इस वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा। सबसे स्टार्टिंग में मैं आप लोग को मैक्रो डेटा देता हूं 2018 के जो स्टैट्स है उनका, ठीक है। सो मेरा नाम है Prashant Jain, all India rank 42, JEE 2008, BTech IIT Bombay, NCHO gold medalist, author of multiple books, taught 1 lakh plus students. अब आप देखिए दोस्तों, है ना, ये 2018 के कुछ डेटा पॉइंट्स हैं, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। ओपन की जो कट ऑफ है वो 74 है, ओबीसी एनसीएल की कट ऑफ 45 थी, आउट ऑफ 360 है ना, ये पूरा जो पेपर है ये 360 मार्क्स का था, ठीक है। तो ये हमारे काम की चीज नहीं है, अभी इन सब चीजों को देखने का कोई सेंस नहीं है, कितने बच्चे क्वालिफाई हुए, क्या हुए, ये सब छोड़ दो आप। अब इंपॉर्टेंट बात देखो, इंपॉर्टेंट बात देखो, ऑल इंडिया रैंक 1 337 पे आई। ऑल इंडिया रैंक 1 के जो कैंडिडेट्स हैं वो ये वीडियो वैसे भी नहीं देख रहे होंगे। हम ये चीज देखें कि 144 जो कि 40% होता है उसमें 7101 रैंक आ रही है। आईआईटी में 10,000 सीट्स होती हैं, 10,000 सीट्स में 7-8 हजार तक भी बहुत अच्छी चीजें हम लोगों को मिल जाती हैं। तो मैं आप लोगों को बताता हूं, 144 पे 7000 के करीब रैंक है। और अगर आप लोग यहां पे ध्यान से देखेंगे, ठीक है, तो 30% जो कि 108 मार्क्स होता है, 108 मार्क्स को देखते हैं हम लोग, 108 पे 16,000 रैंक आ रही है। अब देखो, मैं एक सेफ अजम्पशन लेता हूं 50% का, 2801 रैंक। भाई अगर 50% कोई बच्चा इसके अंदर लेके आता है 2801, 50%, इसका मतलब ये बच्चे का मैथमेटिक्स में काफी चांसेस है कि 40% के करीब आया होगा, 40-45%, क्योंकि मैथमेटिक्स हिस्टोरिकली 2016 के बाद से हर बार सबसे टफ आया है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में से जो सबसे ज्यादा टफ आता है वो मैथमेटिक्स ही आता है। तो ये बच्चा जो 50% स्कोर लेकर आया, वो बच्चा इसेंशियली 40% मार्क्स ला रहा होगा। अब मैं आज के जो session है 120 में से 48, 120 में से 48 मतलब 40% स्कोर कैसे आए, ये मैं आज आप लोगों को बताने वाला, ठीक है। तो जल्दी से हम लोग दोस्तों अब स्टार्ट करेंगे। और एक और चीज मैं आप लोगों को ग्राफिकली ये चीज बताना चाहता हूं, देखिए अब आप, ठीक है, ये देखिए, ये है number of students, distribution of marks in aggregate all candidate. ये देखो, मतलब ये तो चलो ठीक है, मैथ्स, मैथ, मैथमेटिक्स का देखो आप, मैथमेटिक्स का देखो, मतलब आप ये देखो इतने सारे बच्चों के तो नेगेटिव में मार्क्स है, इतने सारे बच्चों के तो नेगेटिव मार्क्स, जीरो मार्क्स देखो कितने सारे बच्चों के, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है तकरीबन साढ़े तीन चार हजार बच्चों के तो जीरो मार्क्स है, आप सोच रहे हो। और फिर ये नेगेटिव में यहां तक जा रहे हैं। उसके बाद आप अगर देखोगे ना मोड, मोड मतलब जो सबसे ज्यादा जिन बच्चों के मार्क्स हैं, सात से आठ नंबर मैक्सिमम बच्चों के नंबर है, सात से आठ बच्चे। अब आप जो मैं अड़तालीस बोल रहा हूं, देखो कितने कम ही बच्चे हैं यार, कितने ही कम बच्चे हैं। पचास मार्क्स देख लो, इसके आगे कितने कम बच्चे हैं, बहुत कम बच्चे, थाउजेंड स्टूडेंट्स भी नहीं होंगे टोटल मिला, टोटल मिला के थाउजेंड स्टूडेंट्स भी नहीं होंगे, ठीक है। ये देखो ये मार्क्स है, इसमें लिखा हुआ है कि पचास मार्क्स कितने लोग हैं, ठीक है। ये पचास नंबर ऑफ कैंडिडेट है पचास। अब ये पचास की लाइन अगर मैं बनाऊं, देखो मैं आपको पचास की लाइन दिखाता हूं, ये पचास की लाइन, ठीक है, ये पचास की लाइन है। अब ये देखो ये है अड़तालीस मार्क्स, इकतालीस, बयालीस, तैंतीस, चौंतीस, ये अड़तालीस मार्क्स, ये अड़तालीस मार्क्स, ठीक है। अब इसके आगे देखो आप, तकरीबन ये जो मार्क्स है ना, ये मतलब पचास से ऊपर, पचास से ऊपर बहुत ही कम स्टूडेंट्स के आ रहे हैं, मतलब तकरीबन पच्चीस सौ बच्चे होंगे जिनके पचास परसेंट के करीब नंबर होंगे, राइट। तो इससे हम लोग को पता चलता है कि यार कितनी पुअर सिलेक्शन होती है इन जनरल स्टूडेंट्स की। स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा अच्छे से सेलेक्ट नहीं कर पाते हैं questions को, ठीक है। चलिए अब मैं आगे बढ़ता हूं आप लोगों के लिए। ये JEE Advanced वर्सेस मेंस है, ये तो छोड़ दीजिए। तो अब पेपर एनालिसिस हम लोग करते हैं दोस्तों, कौन कौन सा क्वेश्चन, हम हर एक क्वेश्चन का एक स्टैट आप लोगों के लिए लेके आए हैं, मैं आपको दिखाता हूं। ये पेपर वन है, पेपर वन के अंदर छह क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस थे, आठ क्वेश्चन न्यूमेरिकल थे और चार क्वेश्चन पैराग्राफ थे with single correct answer. Single correct answer ये मार्किंग स्कीम है, ठीक है। अब आप देखिए दोस्तों, ये पहला क्वेश्चन है। अब ये जैसे इसमें पार्शियल मार्किंग होती है, पहला क्वेश्चन है। अब ये देखो आप, ये पहला क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन के अंदर ये बहुत कॉम्प्लेक्स नंबर है दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है। अब आप देखो, ये मैंने करवाया भी था मेरे कॉम्प्लेक्स नंबर के लेक्चर्स के अंदर। ये देखिए, पचपन हजार बच्चों ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट ही नहीं किया। मैं आप लोगों को दिखा देता हूं, ये आप लोगों को शायद नहीं दिख रहा होगा। पचपन हजार बच्चों ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किया, चौवालीस हजार बच्चों ने रॉन्ग अटेम्प्ट किया, केवल अट्ठाईस सौ बच्चों का ये क्वेश्चन सही था, केवल अट्ठाईस सौ बच्चों का ये क्वेश्चन सही था, ठीक है। इकतीस हजार बच्चों का पार्शियल मार्क एक, पार्शियल मार्क टू, और आप देखिए करेक्ट रिस्पॉन्स परसेंट केवल one point eight three है, करेक्ट रिस्पॉन्स परसेंट केवल वन पॉइंट एट थ्री है। तो ऐसे क्वेश्चन को हम लोगों को सिरे से खारिज करना है, तो इस क्वेश्चन को हम लोग लीव कर देंगे। मोस्ट डूएबल का मतलब यही है, मैं आप लोगों को तकरीबन, आप ऐसा मान लीजिए अगर थर्टी सिक्स क्वेश्चन आया था ना, मैं आपको सेवनटीन क्वेश्चंस इसके अंदर अटेम्प्ट करके दिखाऊंगा, सेवनटीन या फिर एटीन। अब ये क्वेश्चन आप लोगों ने छोड़ दिया, ये वाला जो क्वेश्चन है आप लोगों ने छोड़ दिया, करेक्ट रिस्पॉन्स परसेंटेज केवल वन पॉइंट एट थ्री। अब इसके अंदर भी मगर आप जो चीज ध्यान रख सकते हैं ना, ये देखो इसका ए ऑप्शन देखो ना यार, आर्ग्यूमेंट ऑफ, ये क्वेश्चन पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, argument of minus one minus I is equal to pi by four. अब आप देखिए which of the following statement are false पूछा है, तो ये फॉल्स हो गया ना, फॉल्स हो गया ना ये, तो एक नंबर तो ला ही सकते थे इसमें भी। और इसी वजह से देखो एक नंबर में इकतीस हजार बच्चे, ये वही वाले बच्चे जिनका ये ऑप्शन सही है, ये वही वाले बच्चे जिनका ये ऑप्शन सही है। तो ऐसे आप लोगों का ना बैटल को थोड़ा सा डिवाइड करना पड़ता है, थोड़ा सा आप लोगों को ये समझना पड़ेगा कि मैथमेटिक्स एक खूंखार सब्जेक्ट है एज अ होल। अगर उसको देखा जाए 120 नंबर का अगर पेपर देखा जाए तो बहुत खूंखार है, बट हमें तो 50 नंबर लाने हैं, 55 नंबर लाने हैं, 50-55 नंबर ऐसे एक एक बूंद बूंद से सागर बनता है, बूंद बूंद से घड़ा भरता है। आप लोगों का घड़ा 50 नंबर का है, भर जाएगा ऐसे अगर आप दिमाग लगाओ, ठीक है, ठीक है। चलिए अब जैसे ये तो करेक्ट स्टेटमेंट था, ठीक है, अब बाकी सब छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं, ये क्वेश्चन हो गया। अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, देखो इसका आंसर ए बी डी है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, सेकंड क्वेश्चन के अंदर अब हम लोग इसके स्टैट्स देखेंगे। पहले ये 16.7% बच्चों का सही था, 16.7% और 1.83 में तो रात दिन का फर्क होता है। ये क्वेश्चन हम लोगों को उठाना चाहिए, ये क्वेश्चन हम लोगों को उठाना चाहिए। आप देखो 25 18,000 बच्चों का ये सही है, मतलब 25,000 बच्चों का ये सही है, 25,911 बच्चों का पूरा सही था ये क्वेश्चन। 36,873 का पार्शियली करेक्ट था, एक नंबर। 35,713 का पार्शियली करेक्ट था, जिनको दो नंबर मिले, ठीक है। तीन ऑप्शन सही है इसका, इसका मतलब, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, in a triangle PQR let triangle PQR equal to 30 degree, ठीक है। अब ये देखो, ये क्वेश्चन सही में बहुत इजी है। PQR, correct, PQR के अंदर ये एंगल 30 डिग्री है, PQ tan root three है और QR tan है, तो ये सामने वाली भी पता चल जाएगी साइड, अब सामने वाली साइड भी पता चल जाएगी। सिंपल देखो, आप देखो ना, QPR साइन रूल लगना है, साइन रूल लगना है, लगना ही नहीं लगना। ये देखो अब ये टेन रूट थ्री, ये टेन है, इस साइड को निकाल दो आप कोसाइन रूल से, कोसाइन रूल से आप लोगों ने निकाला cos thirty degree root three by two is equal to tan root three का स्क्वायर और दिस स्क्वायर, तीन सौ प्लस सौ, चार सौ, चार सौ हो गया ये, ठीक है ना, माइनस ये सी को मान लो इसको C square upon two into ten into tan root three, right. Two से टू कैंसिल हो गया, ये कितना आ गया थ्री हंड्रेड आ गया, है ना, थ्री हंड्रेड आ गया, equal to four hundred minus C square, तो सी स्क्वायर हंड्रेड आ गया, तो सी की वैल्यू टेन आ गई।
राइट। अब सी टेन है तो ये थर्टी डिग्री है तो ये भी थर्टी डिग्री हो जाएगा, ये थर्टी डिग्री है तो ये वन ट्वेंटी डिग्री हो जाएगा, करेक्ट। बिल्कुल इजी कैलकुलेशन हो गई आप लोगों की। अब क्यूपीआर 45 दे रखा है जो बिल्कुल गलत है। The area of triangle PQR is 25 root three, twenty five root three हम लोग निकाल लेंगे। Half A B sine theta, ten into ten root three into sine theta कितना हो गया 25, बिल्कुल सही है। और क्यू आर पी 120 डिग्री सही है। अब सब चीजें निकल गई ना। देखो the radius of incircle of triangle P Q R is this, delta upon S होता है। डेल्टा कितना है 25 रूट थ्री, एस कितना है semi perimeter ten plus five root three, ठीक है, कितना हो गया five root three upon two plus root three. LCM ले लो फाइव रूट थ्री, मतलब रैशनलाइज कर दो, टू माइनस रूट थ्री तो ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, ten root three minus fifteen, यही है। और area of semi circle ten radius है इसका। कितना इजी क्वेश्चन, इसलिए इतना हाई परसेंटेज गया है इसलिए। अब इस क्वेश्चन को अगर आप सोच के सर ज्योमेट्री तो हमें आती नहीं है, ये क्वेश्चन तो बिल्कुल डेफिनेशन, मतलब अगर किसी ने एसओटी का एक लेक्चर भी देखा हो ना जिसमें साइन रूल कोसाइन रूल बताते हैं, इन रेडियस सरकम रेडियस के बारे में बताते हैं, पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाता, पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाता। करेक्ट बोल रहा हूं? तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है। अब ये क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट कर लिया, चार नंबर आ गए मेरे, ठीक है ना, चार नंबर आ गए। पहला क्वेश्चन मैंने छोड़ दिया था, याद कीजिए, एक ऐसा स्टूडेंट हूं मैं जिसका पचास नंबर लाने, बीसीडी इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को देखिए, ये वेक्टर का क्वेश्चन है, बीस प्रतिशत बच्चों का सही है। आप देखो बीस प्रतिशत बच्चों का सही है, तकरीबन बीस प्रतिशत, मतलब 49,117 स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन करेक्ट है। 30,209 का एक मार्क करेक्ट है, 42,592 को दो मार्क्स मिले पार्शियल मार्किंग, मतलब एक ऑप्शन सही करने वालों को दो ऑप्शन सही करने वाले भी इतने सारे। तो मतलब तकरीबन अगर आप ध्यान लगाओ तो 46% स्टूडेंट्स हैं, 46%, इनफैक्ट सॉरी ये चीज तो अनअटेम्प्टेड है, ये ये नॉट अटेम्प्टेड है, ये इनकरेक्ट है। तो 30,209 का पूरा करेक्ट है और 42,592 का एक करेक्ट है, मतलब उनको एक नंबर मिला है। इसका मतलब इसके दो ऑप्शन करेक्ट होंगे, ठीक है। तो आप ये देखिए तकरीबन 46% बच्चों को इसमें नंबर मिले, 46% बच्चों को इसके अंदर नंबर मिले। तो ये चीज हम लोगों को करनी चाहिए। अब देखिए following statement is are true. अब क्या बोल रहा है, the line of intersection of P1 and P2 has direction ratios one two minus one. अब P1 दे रखा है, P2 दे रखा है, मैं आपको टेम्पलेट समझा देता हूं इसका। P1 का नॉर्मल वेक्टर कितना हो गया, two I cap, two one minus one, one two one, यही आएगा लाइन ऑफ इंटरसेक्शन का direction ratio. Line of intersection का डायरेक्शन रेशियो यही आएगा, निकाल दो, कितना हो गया ये Two one minus one one two one, यही आएगा। One plus two three i cap, J में कितना आएगा? माइनस वन माइनस वन और minus two, minus three j cap, right, minus three j cap. और के में कितना आएगा? Four minus one plus three k cap. तो वो आ रहा है actually direction ratio one minus one और वन आ रहा है, तो ए ऑप्शन इनकरेक्ट हो गया, राइट। अब क्या बोल रहा है, the line this is perpendicular to line of intersection of P one P two, है ना, P one and P two के लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से परपेंडिकुलर है, तो बस आपको ये चीज चेक करनी है ना। और आपको कोफिशिएंट देखो ये थ्री दे रखा है, उसका ध्यान रखना है। तो ये कितना हो गया, x minus four by three upon three is equal to three y minus one by three upon minus three is equal to z by three. ठीक है, तो ये तो उसी लाइन पे आ गई एक्चुअली, है कि नहीं भाई, ये तो उसी लाइन के अलोंग आ गया। इनफैक्ट अगर आप ध्यान से देखोगे ना, ध्यान लगा के देखोगे तो ये तो उसी लाइन के अलोंग आ गया, तो परपेंडिकुलर नहीं है, ये भी नहीं है। अब acute angle between P one and P two is sixty degree, तो आपको बस सिंपली डॉट प्रोडक्ट करना है। ठीक है, डॉट प्रोडक्ट करना है, टू रूट सिक्स हो गया है, और डॉट प्रोडक्ट कितना हो गया इसका, root six into root six, ये कॉस थीटा निकाल दिया मैंने। डॉट प्रोडक्ट कितना हो रहा है, two two four, four minus one three, तो हाफ आ गया, सिक्सटी डिग्री, बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। If P3 is plane passing through the point this and perpendicular to the line of intersection, then the distance of, फिर डिस्टेंस निकालना है, डी ऑप्शन भी ऐसे बेसिकली करेक्ट आ जाएगा। तो सी एंड डी इसका आंसर है। देखिए आप सी एंड डी, ए और बी आपने गलत निकाल दिया, कितना इजी था उसको चेक करना। अब देखो अगर आपने पहला क्वेश्चन छोड़ दिया होता आपके पास समय बच गया, बहुत सारा समय बचने से आपके पास जो क्वेश्चन आप कर सकते हो, वेक्टर थ्री डी का बहुत सिंपल क्वेश्चन था, वेक्टर थ्री डी का बहुत सिंपल क्वेश्चन है, तो आप लोग क्या कर सकते थे, ऐसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते वक्त आप लोग ज्यादा समय दे सकते हो, एक एक ऑप्शन को अच्छे से चेक कर सकते हो और आपके नंबर आ जाते। तो प्लस फोर यहाँ पे हो गया, तो अभी तक प्लस एट हम लोग कर चुके हैं। ठीक है, अब इसको देखते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन करना है क्या, दो परसेंट बच्चों का सही है, दो परसेंट बच्चों का सही है भाई साहब। अब ये क्वेश्चन है ना, है भी खतरनाक, देयर एग्जिस्ट देयर एग्जिस्ट, बच्चों को इन सिंबल से डर लगता है, बच्चों ने देखते ही छोड़ा है, देखते ही छोड़ा है। नाइन्टी फाइव थाउजेंड बच्चों ने इसको छोड़ दिया, नाइन्टी फाइव थाउजेंड बच्चों ने इस क्वेश्चन को देखते ही छोड़ दिया। ठीक है, दो परसेंट बच्चों ने इसको करा है, तो इस क्वेश्चन को हम लोग छोड़ देंगे। क्वेश्चन नंबर फोर हम लोगों ने छोड़ दिया। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर देखो सिक्स परसेंट बच्चों का सही है और फाइव परसेंट बच्चों का पार्शियली करेक्ट है। ये क्वेश्चन भी हम लोगों को छोड़ना है, ये क्वेश्चन तुरंत प्रभाव से हम लोगों को छोड़ना है भाई। छह परसेंट बच्चों का सही है, पांच परसेंट बच्चों का पार्शियली करेक्ट है। ये question probably possibly the toughest question of 2018 हो जाएगा। अभी स्टैट्स आगे भी देखेंगे। मात्र बारह परसेंट बच्चों का सही है, मात्र बारह परसेंट बच्चों।
समझ रहे हो? चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, इस क्वेश्चन को भी छोड़ दिया। अब देखो हम लोगों ने पूरा सेक्शन खत्म कर दिया, ये पूरा सेक्शन हम लोगों ने खत्म कर दिया, ठीक है ना। अब ये सिक्स क्वेश्चन देखो, अभी तक हम पांच में से केवल दो क्वेश्चन कर पाए, कोई दिक्कत नहीं है, एमसीक्यू वैसे भी टफ होते हैं। पार्शियल मार्किंग में हम लोगों ने एक नंबर वहां जुगाड़ लिया था, तो टोटल अभी तक हमारे नौ नंबर आए, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को देखो, अगेन 7.08 7.43, ठीक है। अब इसके अंदर है ना पूरा एफएक्स आप लोगों को निकालना पड़ेगा, हर जगह हर जो चीज है ना उसमें एफएक्स निकल रहा है। अब एफएक्स निकल रहा है, बहुत लेंदी क्वेश्चन होगा, इस क्वेश्चन को भी हम लोग छोड़ देंगे, राइट। तो अभी तक देखो, अभी तक का जो हिसाब किताब है ना, पहला सेक्शन हम लोगों ने कंज्यूम कर लिया, छह क्वेश्चन के 24 नंबर थे, अभी तक हमारे 9 नंबर आए। सिचुएशन खराब, कोई दिक्कत नहीं। और आप देखो साइकोलॉजिकली कैसे खेलते हैं वो आप लोगों के साथ। मैथमेटिक्स के, के अंदर सबसे पहला सेक्शन एमसीक्यू रख दिया। एमसीक्यू रखने से जरूरी नहीं है देखो हर कोड में एमसीक्यू आए, बहुत सारे बच्चों को एमसीक्यू बाद में मिलेगा। एमसीक्यू के अंदर तीन क्वेश्चन बहुत अतरंगी दे। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब ये देखिए अगला जो सेक्शन था वो 24 नंबर का था और इंटीजर क्वेश्चन इसके अंदर थे, इंटीजर क्वेश्चन इसके अंदर थे और हम लोगों को अब इसके स्टैट्स हम लोग देखते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन देखिए, लॉग का निहायती सरल सवाल, निहायती सरल सवाल, मतलब बिल्कुल ही, मतलब पहले लेक्चर की जो प्रॉपर्टीज होती है ना उससे ये क्वेश्चन आया और इसी वजह से 25% बच्चों का ये क्वेश्चन सही भी है। अब इसमें तो पार्शियल मार्किंग का कुछ है ही नहीं, 25% बच्चों का ये सही है, हर चौथे बच्चे का ये क्वेश्चन सही है। तो हम लोग इसको कर देंगे और एक लाइन में हम लोग करेंगे इसको। देखो ये अगर t है, t स्क्वायर की पावर, ये t स्क्वायर है, अब मैं बेस अगर चेंज कर दूं तो log t 2 हो गया इनटू रूट सेवन, फिर ये बेस चेंज कर दूंगा log सेवन, अब ये 2 आगे चला गया, t की power log t two square into root seven, seven की पावर हाफ है log सेवन। अब ये देखिए आप, जब ये सेम होते हैं कैंसिल हो जाते हैं, फोर आ गया, ये हाफ इधर जाके टू हो जाएगा, सेवन सेवन कैंसिल हो जाएगा, फोर की पावर हाफ, आंसर आ गया एट। तीन नंबर फोकट के मिल गए, तीन नंबर फोकट के मिल गए, थोड़ा पेशेंस रखते तो बारह नंबर आ चुके हैं आपके। अभी तक सत्ताईस नंबर का पेपर हो चुका है, बारह नंबर आप जुगाड़ चुके हो। अच्छी बात है, अच्छी बात है, ये तो अच्छी बात है ना। देखो सत्ताईस में से बारह नंबर आप लोगों के आ गए, मस्त क्वेश्चन कर दिया आपने, सिलेक्शन, अच्छा सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन कर दिया आपने, तीन क्वेश्चन छोड़े, समय बचाया और इसमें अच्छे से देखो ये तो मैंने कर दिया, अगर आप मान लो मेरे से थोड़े से स्लो होगा तो आप लोग थोड़ा सा और ज्यादा टाइम लगा लोगे, दो मिनट लगा लोगे, ढाई मिनट लगा लोगे, ढाई मिनट में तीन नंबर आ रहे हैं तो बुरे हैं क्या? मेरे हिसाब से तो बिल्कुल भी बुरे नहीं है, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन करते हैं।
तो इसका आंसर एट है, जैसा कि आप लोगों ने देखा। अब ये क्वेश्चन देखिए, the number of five digit numbers which are divisible by four with digits from the set and the repetition of digits is allowed. ऐसे क्वेश्चन देखो जेईई मेन अब दे रहा है, <laughs> 2018 में JEE Advanced वालों ने पूछ लिया था। 24% बच्चों का सही है, ये क्वेश्चन भी हम लोगों को करना है। हर चौथे बच्चे का ये क्वेश्चन भी सही है। इस सेक्शन में दोस्तों मैंने देखा इस पेपर के अंदर जो इंटीजर सेक्शन था ना वो ईजी आया था। मेरा एक अजम्पशन है इसके अंदर, मैं इतने सालों से पेपर को लाइव सॉल्व कर रहा हूं, मैं जो मानता हूं ना वो ये है कि अगर पेपर के अंदर इंटीजर का सेक्शन है ना तो उसके क्वेश्चन थोड़े से सरल होते हैं, क्योंकि इंटीजर अपने आप में एक डिफिकल्ट चीज है। आप ऑप्शन देके आपको हिंट मिल नहीं रही, राइट। तो चलिए देखिए, the number of five digit numbers which are divisible by four with the digits from the set and repetition is allowed. आराम से केसिंग करेंगे, समय तो हमने बचा ही लिया है। चार नंबर का है आपका, देखो अब आपके देखो इवन डिजिट से टू और फोर, तो लास्ट में आप टू रखोगे, ठीक है, और फिर यहां पे आप लोग फोर रखो। अब सारे केसेस देख लो, टू के आगे डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है फोर का, लास्ट की जो दो डिजिट है वो टू से डिविजिबल होनी चाहिए, तो आपने ये रखा, फिर ये रखा और फिर ये रखा। इसके अलावा कोई पॉसिबिलिटी आप लोगों के पास नहीं है। सिमिलरली अगर यहां फोर है तो आपने ये रखा, टू रखा, और कोई पॉसिबिलिटी मेरे हिसाब से आपके पास नहीं है। भाई आप समझो लास्ट में टू आया तो यहां पे ऑड आना चाहिए, तभी तो बारह फोर से डिविजिबल है, थर्टी टू। अब क्योंकि रिपीटेशन अलाउड है, the good news is in सबको भरने के आपके पास five into five into five that is one twenty five तरीके। तो टोटल केसेस कितने हैं, five, five into one twenty five is six twenty five. So answer कितना आ गया आपका, सिक्स ट्वेंटी फाइव। भाई मैंने एक मिनट में कर दिया, आप तीन मिनट में तो कर सकते हो। तीन नंबर फिर से आ गए आप लोगों के, बधाई हो, पंद्रह नंबर हो चुके हैं तीस में से। देखो फिफ्टी परसेंट का आंकड़ा आप लोग छू रहे हो, चालीस परसेंट की बात थी, पचास परसेंट आपके मिल रहे हैं आपको। चमका चमका। तो ये चीज आप लोगों को सोचना है, ये सब चीजें आप लोगों को सोचनी है, ठीक है गाइस। I hope आप लोगों को सब चीजें समझ में आ रही है, आप लोग इस चीज को अप्रिशिएट कर पा रहे हो किस तरीके से क्वेश्चन सिलेक्शन होता है। स्टैटिस्टिकली हम आपको बता रहे हैं ट्वेंटी फोर दशमलव दो एक, ठीक है, चौबीस दशमलव दो एक, मतलब ऑलमोस्ट हर फोर्थ स्टूडेंट का ये क्वेश्चन सही है। अगर आप देखें बहुतायत के अंदर तो थर्टी सेवन थाउजेंड स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन सही था, थर्टी सेवन थाउजेंड स्टूडेंट्स ने ये क्वेश्चन सही किया, दस हजार सीट्स हैं, सैंतीस हजार बच्चे ये क्वेश्चन सही कर रहे हैं। इस क्वेश्चन को छोड़ना अपने सिलेक्शन के साथ खेलने के बराबर है, ऐसे क्वेश्चन को आप कभी भी नहीं छोड़ सकते। चमका आपको। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, छह सौ पच्चीस आंसर आ गया। अब ये देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन मेरा फेवरेट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मेरे फेवरेट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन की स्टोरी भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। देखो इसकी पहले करेक्ट परसेंटेज देखो, ठीक है, सात हजार छह सौ इकतीस बच्चों का सही है। अब ये किन किन का गलत है मैं आपको बताता हूं। ए I R four दो हजार अट्ठारह, पवन गोयल, ये क्वेश्चन गलत।
ठीक है। ए I R forty six उत्कर्ष, उसका भी ये क्वेश्चन गलत। अब ये क्वेश्चन गलत कैसे हो सकता है? आप देखो ये routine problem, let x be the set consisting of first 2018 terms of arithmetic progression, ये आ गई। Y be the set consisting of first 2018 terms of the arithmetic progression, ये आ गई। Then the number of elements in set x union y। अब इसके अंदर क्या होता है ना, बच्चे को एक आदत है एक्स इंटरसेक्शन, भाई हमने जीवन भर हर कोचिंग के मॉड्यूल में ये क्वेश्चन है कि इन दोनों प्रोग्रेशन की कॉमन टर्म्स निकालते हैं, कॉमन टर्म्स निकालते हैं। यहां पे इन्होंने यूनियन पूछ लिया, यहां पे इन्होंने क्या किया, यूनियन पूछ लिया। अब एन एक्स यूनियन वाई, अब देखो ये क्वेश्चन करना जरूरी था। Number of terms in X plus number of terms in Y minus number of terms in X intersection Y, एक ही फॉर्मूला था। Answer 4036 minus N X intersection Y, तो एक्स इंटरसेक्शन वाई तो अभी भी निकालना है। कॉमन टर्म निकालने का बहुत सिंपल तरीका होता है ना, 1 6 11 16 21 dot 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 9 16 23 dot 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 dot. पहली कॉमन टर्म क्या है, कॉमन 16 हो गई। इसका कॉमन डिफरेंस 5 है, इसका कॉमन डिफरेंस 7 है, टोटल मिला के जो कॉमन डिफरेंस लोगे इसका एलसीएम लोगे 35 आएगा। तो ये आपकी जीपी बन गई, एपी बन गई, इनफैक्ट ये आपकी एपी बन गई। तो आप लोगों ने नंबर ऑफ टर्म्स निकाल दी common. Number of terms common कैसे निकालेगी, देखो आपको ये चीज देखनी कि ये एपी बड़ी है या ये एपी बड़ी है। ये ऑब्वियसली ये जो एपी है ना ये ज्यादा छोटी है, तो इसका 2018वां नंबर ये क्या लिखा हुआ है, आप अगर ध्यान से देखो ना, फाइव क्यू माइनस फोर, ये नंबर फाइव एन माइनस फोर, ये जो पूरी एपी है ये फाइव एन माइनस फोर। दो हजार अट्ठारह कितना होता है, दो हजार अट्ठारह इंटू पांच, तो ये कितना हो जाएगा, जो इसकी लास्ट टर्म आएगी ना वो आएगी five into two thousand eighteen minus four. Five into two thousand eighteen कितना होता है, एक हजार नब्बे, है ना, एक हजार नब्बे माइनस फोर, तो ये कितना हो गया वन जीरो जीरो एट सिक्स। अब आपको ये जो नंबर है ना ये thirty five Q for thirty five N minus nineteen दे रखा है, इसको आपको वन जीरो जीरो एट सिक्स से छोटा करना है। यही से ही तो करते हैं नंबर ऑफ टर्म्स निकालने के लिए, नंबर ऑफ कॉमन टर्म्स निकालने के लिए इसको ऐसे ही करते हैं, लेस देन इक्वल टू। तो ये कितना आ गया भैया, thirty five N less than equal to, ये ऐड कर दो इसके अंदर, ठीक है, फोर्टीन फाइव, तो एक दो तीन वन जीरो जीरो एट सिक्स था ना ये, तो ये आ जाएगा one zero one zero five. Thirty five की टेबल से काट दो इसको फाइव से, सेवन टू जीरो टू वन। तो अब ये टू जीरो टू वन है ना दोस्तों, सेवन की टेबल में आता नहीं है, बिल्कुल भी नहीं आता, मुझे पता है ये बात। तो सेवन एन कितना हो गया, less than equal to two zero two one upon seven, तो ये तकरीबन टू एट्टी एट आ गया।
ये 288 आ जाएगा। तो 288 कॉमन टर्म्स है, तो आंसर आपका कितना आ गया 4036 माइनस 288, 8, 14 माइनस ट्वेल्व माइनस 4, 4, 39, 3748। अब ये आंसर है। बच्चे क्या है 288 मार्क करके आ गए, बच्चे इसमें मार्क करके आ गए, सिली मिस्टेक। तो यार ये क्वेश्चन आना तैयार हो, देखो इन दी इंटरेस्ट मैं इस क्वेश्चन को गलत मान लेता हूँ, इन योर इंटरेस्ट मैं इस क्वेश्चन को गलत मान लेता हूँ, बट ये क्वेश्चन गलत नहीं है, होना चाहिए। बहुत ईजी क्वेश्चन है दोस्तों, रूटीन प्रॉब्लम, आप ये मानेंगे, ठीक है। ये बहुत ईजी चीज है जो हर एक बच्चे को आती है, आप मानेंगे इस चीज को, इसलिए मैंने इसको कर दिया है, ठीक है। क्वेश्चन करना जरूरी था ये वाला, ठीक है। बट ये नंबर को मैं ऐड नहीं कर रहा हूं, इंक्लूड नहीं कर रहा हूं, अभी तक मेरे केवल 15 नंबर आए हैं, ठीक है। 3748 आप लोग आंसर देख सकते हैं। अब ये क्वेश्चन तो देखो दिखने में खतरनाक लग रहा है, मगर अब आप देखो गजब बात देखो इस क्वेश्चन, स्टैटिस्टिक्स देखो, उन्नीस प्रतिशत बच्चों का सही हो गया है। कितने बच्चों का सही है? 19% बच्चों का ये क्वेश्चन सही है। उसका रीजन भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि ये क्वेश्चन सही क्यों है, क्योंकि ये इनफाइनाइट जीपी का बहुत सिंपल सा इलस्ट्रेशन। इसके अंदर देखो अगर कोई बच्चा थोड़ा पेशेंटली इस क्वेश्चन को करे तो इसको सॉल्व कर सकता है, ठीक है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए देखो, क्योंकि क्या दे रखा है, essentially sine inverse x is equal to pi by two, या फिर इसको ए लिख लो, माइनस कॉस इनवर्स वाई दे बी दे, तो इसमें ए इक्वल टू बी ही तो करना है आपको, ए इक्वल टू बी पर ही आता है, राइट। अब देखो आपने यहां पे इनफाइनाइट जीपी लगाई, मस्त इनफाइनाइट जीपी, क्योंकि एक्स आपका इसके अंदर है। इनफाइनाइट जीपी में देखो ये कहां से चालू हो रहा है, एक्स स्क्वायर से, तो x square upon one minus x, फिर ये कहां से चालू हो रहा है, एक्स बाई टू से, minus x square by two upon one minus x by two, फिर इस एंगल के बराबर कर दिया मैंने इसको, है ना, ये ए और बी बराबर है ना, तो मैंने इसको बराबर कर दिया। वन से चालू हो रहा है minus x by two upon one plus x by two minus, ये माइनस एक्स से चालू हो रहा है, minus x upon one plus, ठीक है। अब देखो ये कितना हो गया, x square upon one minus x, ये आ गया एक तो, फिर उसके अलावा ये कितना आएगा, x square upon two minus x is equal to, ठीक है, ये माइनस है, ये माइनस है, प्लस कर देता हूं मैं इसको, तो x upon one plus x, फिर minus x upon two plus x, ठीक। अब एक x इक्वल टू जीरो तो सोल्यूशन आ ही गया, उसको लिख लो और एक काट दो यहाँ, राइट। तो ये कितना आ गया। अब देखो सॉल्व करना है ना इसमें, देखो क्योंकि आपने समय बचा लिया है तो आप इसको सॉल्व कर सकते हो, और यही स्टैटिस्टिकली दिख रहा है कि बच्चों ने इसको पेशेंटली सॉल्व किया है और आंसर निकाला। अब ये क्वेश्चन देखो दोस्तों इसलिए भी सही होता है, वैसे मैं आपको बहुत ऑनेस्टली बताऊँ ना कि बच्चे जब ये क्वाड्रेटिक बनाते हैं ना, सोच के देखो, ये बच्चे ने, किसी बच्चे ने इक्वेशन बनाई, अब उसने आगे सॉल्व भी नहीं किया ना, तो वो ये समझ जाएगा कि यार ये क्वाड्रेटिक बनेगी।
ठीक है, तो इसकी मतलब क्यूबिक भी बन सकती है, क्यूबिक बनेगी ऐसा मान लो। तो रूट या तो जीरो होंगे, वन टू थ्री होंगे, एक तो निकाल ही दिया, तो आंसर इन तीनों में से एक हो सकता है। तो बच्चों ने, बहुत सारे बच्चों ने ये मार्क किया, बहुत सारे बच्चों ने ये मार्क किया, बहुत सारे बच्चों ने ये मार्क किया, आंसर इसका टू है। तो ये देखो, आप देखो कितने सारे बच्चों ने इसको सही किया है, इतने सारे बच्चों अनअटेम्प्टेड है, इतने बच्चों ने इसको अटेम्प्ट किया है, थर्टी सिक्स थाउजेंड बच्चों ने अटेम्प्ट किया है। अटेम्प्ट करने वाले बच्चों का इन तीनों में से एक आंसर आया होगा, उसमें से एक उन्होंने निकाल लिया होगा, मतलब बहुत सारे बच्चे इन दोनों में कंफ्यूज होंगे। ठीक है, तो अब आप देखिए इसको सॉल्व कर दिया आपने, two minus x one upon one plus x minus one upon two plus, ठीक है, तो इससे आपका एक और आंसर इसेंशियली आ जाएगा। ठीक है, बहुत इजी सी इक्वेशन है, इसको अगर आप सॉल्व करोगे आपका आंसर आ जाएगा। बट पॉइंट ये है कि देखो ये क्वेश्चन, इसका आंसर टू है। इस इस क्वेश्चन को है ना, इस क्वेश्चन के अंदर जो इंपॉर्टेंट बात थी वो ये है कि it has been corrected by nineteen thousand. फिर समझिए, दस हजार बच्चों का सिलेक्शन होना है, उनतीस हजार बच्चों का ये क्वेश्चन सही है। कुछ क्वेश्चन है ना बाउंडेडनेस से आ जाता है, भाई नेगेटिव मार्किंग तो है ही नहीं ना इसके अंदर, ये थ्री कॉमा जीरो होता है, इंटीजर में नेगेटिव मार्किंग थोड़ी होती है इसके अंदर, तो नेगेटिव मार्किंग थी, सब बच्चों ने मार्क कर दिया, मस्त, क्लियर, सब बच्चों ने इसको मार्क कर दिया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अब। तो ये तीन नंबर आपको मिल गए यहाँ पे, तो अभी तक आपके अट्ठारह नंबर हुए, ठीक है, कितने कितने नंबर अटेम्प्ट कर लिए अपन ने, बारह प्लस चौबीस छत्तीस, छत्तीस में से आपके अट्ठारह नंबर हुए अभी तक। ठीक है, छत्तीस में से अट्ठारह नंबर हुए अभी तक। Clear, let's move on to the next question. अड़तालीस नंबर कुल मिला के लाने हैं आप। अब ये क्वेश्चन देखो, थर्टी थ्री परसेंट बच्चों का सही है, मतलब हर तीसरे बच्चे का ये क्वेश्चन सही है, हर तीसरे बच्चे का ये क्वेश्चन सही है। ठीक है, और ये क्वेश्चन सही होने का बहुत सिंपल रीजन है, बिल्कुल इजी, हर टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन के अंदर, हर मॉड्यूल में ये क्वेश्चन होता है। For each positive integer n, तो इसको तो करना ही है हमें, ग्रेटेस्ट इंटीजर बाद में देख लेंगे, लिमिट ये निकाल रही है, then the value of greatest integer of L is. ठीक है, क्वेश्चन पढ़ लिया, integration is limit of sum होगा इसमें, एल एन बाय एन हम लोगों ने किया है इसके अंदर। ठीक है, तो ये कितना हो गया, L N one by N, right, plus plus one by N time one by N times L N N plus one plus L N N plus two plus L N N plus N. ठीक, ठीक हो गया ना गाइस, ये हो गया, राइट, चमक गया ना आपको, एल एन ये आ गया। ठीक है, अब आप एक काम करो यार, देखो मेरे हिसाब से इसको ऐसे करने की जगह है ना, इसको ऐसे करने की जगह आप integration as limit of sum अगर आपको बनाना है ना, मैं इस एन को अंदर ले जाता हूं, इस एन को अगर मैं अंदर लेके गया तो ये एन सबके अंदर आ जाएगा, पावर एन बन के सबके अंदर आ जाएगा, और फिर देखो ये कितना ब्यूटीफुल बनेगा, one plus one by N L N one plus two by N, और फिर आपको चमकेगा, और ये वन बाय एन आ गया। अब integration is limit of sum जब हम लोग लगाते हैं, integration is limit of sum जब हम लोग लगाते हैं तो ये लास्ट में क्या आएगा, एल एन टू, ठीक है, एल एन टू हो गया है, ठीक है। तो आप इस चीज को देखिए, ये आर बाय एन है, इसको मैं ऐसे लिखूंगा L N one plus R upon N, R is equal to one से N into one by N. अब इसको कैसे, कैसे रिजॉल्व करते हैं हम लोग, integration of L N one plus x d x, zero से वन कर देते हैं, यही होता है जितना मुझे पता है, यही होता है जितना मुझे पता है, L N one plus x, right, मेरे हिसाब से तो यही होता है, करेक्ट, ठीक है भाई साहब, जीरो से वन हो गया, ठीक है। इसको आप ऐसे भी कर सकते हो, आप देखो इसको ऐसे लिख दिया आपने L N Y d y, one plus x को मैंने वाई रख दिया, ठीक है। तो जब एक्स जीरो है तो ये वन हो जाएगा, वन से टू हो जाएगा, क्योंकि इसका मेरे को इंटीग्रेशन पता है ना यार, सीधा सीधा y L N y minus y, L N y का इंटीग्रेशन मुझे पता होता है इसलिए, ठीक है। अब इसमें डाल दो लिमिट वन और टू, तो टू डाली तो two L N two, two L N two minus two minus one पे ये जीरो आ गया है ना, माइनस वन, ठीक है। तो ये कितना हो गया, two L N two minus one, ठीक है। तो ये two L N two minus one आ गया। L N Y N basically कितना आ गया, two L N two minus one, इसको लिख सकते हैं L N four minus one या फिर L N four upon E. तो वाई एन कितना आ गया बेटा, फोर बाय ई। अब इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर लेंगे तो आंसर आ गया आपका, ग्रेटेस्ट इंटीजर लेते ही आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो अब इसमें भी देखो आपने समय बचा लिया, वन आंसर आ गया। एल एन भाई four by E two point seven होता है, तो फोर बाई ई का ग्रेटेस्ट इंटीजर लोगे तो वन ही आंसर आएगा ना, greatest integer of four by E लोगे तो वन ही आएगा, चमका। तो ये क्वेश्चन देखो इसलिए इजी है क्योंकि इसमें integration as limit of sum बनाना बहुत ज्यादा सरल काम था, और इसी वजह से थर्टी थ्री परसेंट बच्चों का ये सही है। भाई इक्कीस नंबर आ गए थर्टी नाइन में से, इक्कीस नंबर आ गए थर्टी नाइन में से, करेक्ट है। दो हज़ार बाईस के लिए भी कर देंगे, टेंशन मत लो, दो हज़ार बाईस के लिए भी कर देंगे, पक्का कर देंगे दो हज़ार बाईस के लिए भी, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, दो हज़ार बाईस का भी इसी चैनल पे आएगा दोस्तों। अब ये देखो, ये वेक्टर का क्वेश्चन है, फोर्टीन परसेंट का ये क्वेश्चन छोड़ना है, ठीक है, फोर्टीन परसेंट बच्चों का ही सही है मात्र ये, ये क्वेश्चन बाईस बाईस हजार बच्चों ने, तो ये क्वेश्चन हम लोगों ने छोड़ दिया, ठीक है। फोर्टी टू में से हमारा ट्वेंटी वन आ चुका है, फोर्टी टू में से ट्वेंटी वन आ चुका है, फोर्टीन परसेंट। भाई हम तो वो कर रहे हैं जो बीस परसेंट या बीस परसेंट से ज्यादा है, ऐसा करते हैं, ठीक है। तीन आंसर आ गया इसका। अब इसको देखो, root three a cos x, trigonometric equation है, ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन पंद्रह परसेंट बच्चों का सही हुआ है, मगर क्योंकि ग्यारहवीं जनरली बच्चों की खराब होती है, बहुत सारे बच्चे ट्रिग्नोमेट्री को छोड़ के जाते हैं और इसी वजह से ये क्वेश्चन भी बच्चे छोड़ के गए। तो हमारे देखो इक्कीस नंबर आए हैं अभी तक फोर्टी फाइव में से, ठीक है गाइस, इक्कीस नंबर आए फोर्टी फाइव में से। ये क्वेश्चन भी हमने छोड़ दिया, तकरीबन अट्ठारह उन्नीस परसेंट होता तो करते, ठीक है। अब ये देखो, ये है a farmer F one has land, twenty nine प्रतिशत बच्चों का सही है। अब ये क्वेश्चन तो हम लोगों को करना बनता है, ट्वेंटी नाइन परसेंट बच्चों का ये क्वेश्चन सही है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को अब हम लोग देखते हैं, इस क्वेश्चन को अब हम लोग देखते हैं। A farmer F1 has a land in the shape of a triangle with vertices 0, 0, 1, 1 and 2, 0. ठीक है, ठीक है, इनको प्लॉट कर देते हैं अब हम लोग, है ना, इसको प्लॉट कर देते हैं। ये आ गया 0, 0, ये आ गया 1, 1, ये आ गया 2, 0, ठीक है। From this land a neighbouring farmer F2 takes away the region which lies between the, एक मिनट अब इसको मार्क कर देते हैं ना, ये P है, ये Q है, ये R है। F2 takes away the region which lies between the line PQ and the curve of the form y equal to x की power n, y equal to x की power n, n greater than 1 है, ठीक है। If the area taken by the farmer is exactly 30% of the area of triangle PQR, then the value of n is. अब ये क्वेश्चन देखो इजी इसलिए है क्योंकि ये कर्व कुछ ऐसा जाएगा, ये कर्व कुछ ऐसा जाएगा, ठीक है, है ना। अब देखो मैं आपको एक बहुत बढ़िया चीज बताता हूँ, इसके एक बहुत बढ़िया चीज बताता हूँ। इसका जो थर्टी परसेंट एरिया है ना, इस ट्रायंगल का जो थर्टी परसेंट एरिया है वो मैं निकाल के बताता हूँ आपको, ठीक है ना, वो मैं आप लोगों को निकाल के बताता हूँ, है ना। थर्टी परसेंट जो एरिया है वो कितना आएगा, राइट। थर्टी परसेंट एरिया है इसका, ये टू है ये वन है, तो इस ट्रायंगल का जो एरिया है ना वो वन है, तो पॉइंट थ्री आपका एरिया जाएगा। देखो अब area of the region taken by farmer क्या बोल रहे हैं, F two takes away the region which lies between the line P Q, तो ऐसा कुछ आप एरिया मान लीजिए, इसको आपको थर्टी परसेंट करना है, इसको आपको थर्टी परसेंट करना। अब ये पॉइंट है ना, y equal to x की पावर n पे लाई कर रहा है, तो ये हो गया आपका x, x की पावर n। अब ये दोनों इक्वल भी आएंगे, ये दोनों इक्वल भी आएंगे, तो x is equal to x की पावर n आ रहा है क्या, हाँ, तो x की power n minus one, x की power n minus one is equal to one, ठीक है। तो अब चलो इसको देखते हैं, अपन इवेल्युएट करना पड़ेगा इसको, है ना, इसको अपने को इवेल्युएट करना पड़ेगा। y equal to x, x की पावर n। तो अगर ये देखो यहाँ पे अगर मान लो तुम तो कि ये है ना, यहाँ पे कहीं कट करेगा, राइट। अगर ये कट करेगा ना तो ये ऐसा कुछ कट करेगा, है ना, इस लाइन पे ऐसे जाएगा, ऐसा कुछ मान लो, तभी तो थर्टी परसेंट आएगा। ये आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा, ठीक है। अब ये एरिया हम लोग को निकालना पड़ेगा, या फिर ये एरिया हो सकता है, या फिर ये एरिया हो सकता है। जैसे आपने मान लीजिए x को, हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, एल, वैल्यू ऑफ एन निकालनी, इस तरीके से ये हो सकता है, अपन को देखना पड़ेगा किस तरीके से ये आएगा, राइट। अब ये एरिया हम लोगों को निकाल, तो इसेंशियली x माइनस एक्स की पावर n इंटीग्रेशन ऑफ जीरो से, अब ये पॉइंट है ना, इसको ध्यान से देखिए आप, ये पॉइंट a कॉमा a की पावर n मानिए आप एक बार के लिए, है ना, a कॉमा a की पावर n, राइट। a और a की पावर n को इक्वेट भी कर देंगे तो आप जीरो से a मान लीजिए इसको, राइट। ये आ गया पॉइंट थ्री। अब ध्यान से देखिएगा, दो इक्वेशन दो अननोन बनाएंगे अभी। A square by two minus a की power n plus one by two by n plus one is equal to three upon ten, ये आएगा, राइट, ये आएगा, ठीक है ना। अब भाई ये चीज सोचिए आप, x इक्वल टू एक्स की पावर n का कर्व इसेंशियली वन ही आएगा ना, ये मतलब ये वन ही आएगा। आप इसको, इस चीज को देखो, वन कॉमा वन से ही जा रहा है, है ना। इसका सोल्यूशन आप देखिए ना क्या आएगा, x इक्वल टू वन इसका सोल्यूशन आएगा ना, x इक्वल टू, तो वन कॉमा वन से, ये वन कॉमा वन से पास कर ही रही है, तो a की वैल्यू आपको वन लेनी है। A की वैल्यू आपने वन ली, वन बाई टू, a की वैल्यू वन आ गई ना अपने आप ही कि वो यहीं से जाएगा इस पॉइंट से। A की वैल्यू आपने वन ले ली, half minus one upon n plus one is equal to three by ten, इसको आपने फाइव बाई टेन लिख लिया, तो ये two by ten is equal to one upon n plus one हो गया, फाइव हो गया, तो five is equal to n plus one, n की वैल्यू आपकी मस्त फोर आ गई। क्लियर? भाई इसमें थोड़ा बहुत कंफ्यूजन ये था, देखो अगर किसी को किसी ने सोच लिया ये वन कॉमा वन से पास करेगा तो बहुत इजीली आंसर आ जाता, five is equal to n plus one, तो एन की वैल्यू फोर आ गई, ठीक है, फोर आ गई, देख लीजिए अब आप। तो ये क्वेश्चन भी भाई तीन नंबर आपको मिल चुके हैं, ये तीन नंबर भी मिलने ही चाहिए थे यार, ये तो हर किसी ने कर दिया होगा वन कॉमा वन से इंटरसेक्शन करके, ये ऐसा ही कर जाएगा, ठीक है। तो अब कितने नंबर हो चुके हैं आपके, 42 में से 21 नंबर आपके हो गए थे पहले, अब 48 में से 24 हो गए, 48 में से 24 आप लोगों के हो चुके हैं। अब क्वेश्चन नंबर 15 पे आते हैं। अब ये लिंक्ड कॉम्प्रिहेंशन, लिंक्ड कॉम्प्रिहेंशन आएगा, देखिए, ठीक है। 2 पैराग्राफ्स 3 0 माइनस 1 है, ठीक है, 3 0 माइनस 1 है, करेक्ट। अब अपन इसको देखते हैं। अब ये कॉम्प्रिहेंशन देखो, S be a circle in the X Y plane defined by the equation x square plus y square equal to 4। पहला क्वेश्चन है ना 26% बच्चों का सही है, तो पहला क्वेश्चन तो हम लोगों को करना ही चाहिए, पहला क्वेश्चन तो हम लोगों को करना ही चाहिए। Let S be the circle in the X Y plane defined by x square plus y square equal to 4। Question पढ़िए, E one E two and F one F two be chords of S passing through point one comma one, ठीक है, and parallel to the X and Y axis, ठीक है, ठीक है। देखें हम एक बार थोड़ा सा बना के देखते हैं इसको ना, फिर अपन इसका फेयर डायग्राम बनाएंगे। E one E two and F one F two are chords of S. देखो सर्कल क्या है ना, जनरली कंफर्टेबल होते हैं बच्चे, इसलिए इतने सारे बच्चों ने सही कर दिया। 40,000 बच्चों का ये क्वेश्चन सही है, 40,000। Chords of S passing through point one comma one, है ना, वन कॉमा वन इसके अंदर लाई करेगा, एक पैरेलल टू एक्स एक्सिस है, एक parallel to Y axis respectively. G one G two be the chord of S passing through point P naught, P naught से पास होती हुई, and having slope minus one, minus one ये वाली होगी, है ना, टू कॉमा जीरो और जीरो कॉमा टू से जो जा रही है, ठीक है, ये जी वन जी टू है। Let S tangent to S at E one, tangent to S at E one and E two meet at, एक मिनट देखो अब किसकी, कौन पैरेलल टू किसके ये देखना पड़ेगा। E one E two parallel to X axis, तो ये ई वन ई टू है, तो ये टेंजेंट बन गई आपकी, right. F one F two be the chord, अब फिर देखो क्या लिखा गया है, मीट एट ई थ्री, ये ई थ्री है। The tangent to S at F one and F two meet at F three, ये एफ थ्री है, ये एफ थ्री है, ठीक है। अभी देखना पड़ेगा भाई हर चीज को। F three and G one G two meet at G three, G one G two तो भाई टू कॉमा टू पे मीट करेगी, टू कॉमा टू पे मीट करेगी। Then the point E three F three G three are lie on the curve, E three F three G three किस कर्व पर लाई करेंगे भाई? देखो टू कॉमा टू किस पे लाई कर रहा है, इस पे भी लाई कर रहा है, इस पे भी लाई कर रहा है, इस पे लाई नहीं कर रहा, इस पे लाई नहीं कर रहा ना, टू कॉमा टू, और इस बाकी तीनों पे लाई कर रहा है, ठीक है ना, बाकी तीनों पे लाई कर रहा है। अब ये बहुत इजी क्वेश्चन क्यों है मैं आपको बताता हूँ। वन कॉमा वन से अगर ये पास करेगी तो यार ये तो क्या हो गया, x y equal to one line हो गई, ठीक है। तो ये आपका minus root three comma one और रूट थ्री कॉमा वन हो गया, ठीक है। तो ये पॉइंट आपका जीरो कॉमा, अब ध्यान से देखो ये क्या होगा, ये जो लाइन है ना, ये आपकी जो लाइन आएगी रूट थ्री माइनस वन पर जो आएगी root three x plus y, मतलब ये जो एंगल है ना आपका, इसकी जो स्लोप हो गई ये सिक्सटी डिग्री हो गई, मतलब ये वन ट्वेंटी डिग्री, ये तो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गया, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गया, तो ये थर्टी डिग्री, ये थर्टी डिग्री हो गया। तो ये जो आएगा ना देखो इनके बीच में एंगल, ये लेंथ कितनी है, टू रूट थ्री लेंथ, तो ये लेंथ भी टू रूट थ्री आएगी, ठीक है, ये लेंथ भी टू रूट थ्री आएगी, तो ये थ्री आ जाएगा, तो ये फोर आ जाना चाहिए, जीरो कॉमा फोर, तो ये जीरो कॉमा फोर है तो ये फोर कॉमा जीरो आ जाएगा बाई सेवन। तो ये है ना x plus y equal to four पे आ जाएगी। देखो डायग्राम डायग्राम में पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ये तो डायग्राम डायग्राम में पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, तो आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं, पूरा डायग्राम में मैंने सॉल्व कर दिया इस क्वेश्चन, और आप भी कर सकते हो। इतनी बेसिक ज्योमेट्री सबको आती है, इतनी बेसिक ज्योमेट्री सबको आती है, तो इसका आंसर ए होना चाहिए, ए आंसर है इसका, ठीक है। तीन नंबर आ गए भाई साहब। अब इस क्वेश्चन को देखो, थर्टी थ्री परसेंट बच्चों का सही है, मतलब ये कॉम्प्रीहेंशन ही सरल था, मतलब ये पूरा का पूरा कॉम्प्रीहेंशन ही सरल था, ठीक है। तो भाई अब देखो आप चौबीस नंबर थे, सत्ताईस नंबर हो चुके हैं अब आपके out of fifty one. Let P be the point on circle S with both coordinates being positive, ठीक है। अब देखिए वापस S पर है, दोनों coordinate positive. Let tangent to S at P intersect the coordinate axis at point M and N. ये इजी क्वेश्चन ही लग रहा है बिल्कुल। ये M है, ये N है। Mid point of the line must lie on the curve, mid point, mid point of the line must lie on the curve, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप देखो ना यार, ये क्या है, two cos theta comma two sine theta, ये कहां इंटरसेक्ट करेगी बस ये चेक करो, two cos theta comma two sine theta, तो ये लाइन हो जाएगी आपकी x cos theta plus y sine theta is equal to two. अब ये इंटरसेक्ट कहां पे करेगी, ये इंटरसेक्ट यहां पे करेगी two cosec theta, two sec theta comma zero, और ये करेगी zero comma two cosec theta. बस मिड पॉइंट क्या आ गया, h comma k, h आ गया सेक थीटा, के आ गया कोसेक थीटा, तो बस वन बाय एच का स्क्वायर प्लस वन बाय के का स्क्वायर, मस्त वन आ गया, तो h square plus k square equal to h square k square, which is option number D. Very very easy problem. अगर पहला वाला नहीं भी कर पाओ ना तो ये तो करना ही है, तभी तो थर्टी थ्री परसेंट बच्चों का सही है, तभी तो थर्टी थ्री परसेंट बच्चों का सही है, राइट। तो भाई आपके देखो तीस नंबर आ गए फिफ्टी फोर में से, तीस नंबर आ गए फिफ्टी फोर में से, थर्टी थ्री परसेंट बच्चों का सही है भाई। स्टेटिस्टिकली बोल रहा हूँ मैं तो अपने हिसाब से भी नहीं बोल रहा कि ईजी है। थर्टी थ्री परसेंट बच्चों को ईजी लगा है ना ये, थर्टी थ्री परसेंट बच्चों को ईजी लगा है, करेक्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब डी आंसर आ गया जैसा मैंने बताया। अब ये कॉम्प्रिहेंशन देखिए आप, ये प्रोबेबिलिटी का ट्वेंटी थ्री परसेंट बच्चों का सही है, ये क्वेश्चन भी ट्वेंटी थ्री परसेंट बच्चों का सही है। अब प्रोबेबिलिटी का है तो मैं मान सकता हूं कि यार थोड़ा सा टफ हो सकता है, ठीक है ना। प्रोबेबिलिटी क्या देखते ही बच्चे छोड़ देते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूं और दूसरा वाला क्वेश्चन भी दिखाता हूं, ये ट्वेल्व परसेंट बच्चों का। तो अब मैं आपको बेनिफिट ऑफ डाउट दे रहा हूं, इसके अंदर बेनिफिट ऑफ डाउट दे रहा हूं कि यार चलो ये दोनों ही क्वेश्चन ऐसा ही ऐसा ही मतलब थोड़ा सा ट्रिकी दिख रहा है, छोड़ दो इस क्वेश्चन, प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है, छोड़ दो। तो आपने देखो कितना नंबर लेके आ गए आप, कितना नंबर लेके आ गए आप, थर्टी। तो आपके सिक्सटी में से थर्टी आ गए ना। अगर इस क्वेश्चन को छोड़ भी दो तो भाई सारे के सारे इजी क्वेश्चन पिक कर लोगे ऐसा तो है नहीं। तो मैंने आपको इस पेपर के अंदर साठ में से साठ में से तीस नंबर का जुगाड़ बता दिया। साठ में से तीस नंबर कैसे आएंगे। पेपर वन कंप्लीट हो चुका है हमारा, पेपर वन कंप्लीट हो चुका है। अब देखो आप लोग घर गए, मस्त दो ढाई घंटे का गैप है, आपने लाइट नाश्ता वाश्ता किया और आप पेपर टू के अंदर जाने वाले हैं, ठीक है। अब पेपर टू में हम लोग एंटर करने वाले हैं, करेक्ट। पेपर टू में हम लोग एंटर करते हैं, ठीक है। पेपर टू के अंदर अब हम लोग एंटर करेंगे। पेपर टू में देखो पहले छह क्वेश्चन फिर से मल्टीपल करेक्ट है, फिर आठ न्यूमेरिकल आंसर है जिसमें डेसिमल में भी आ सकता है, और दो लिस्ट मैचिंग है विद सिंगल करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए अब ये देखो भाई, बहुत ही खतरनाक पेपर, नाइन प्रतिशत करेक्ट रिस्पॉन्स है, छोड़ देंगे इस क्वेश्चन को तो। <laughs> भाई कि नाइन परसेंट थोड़ी होगा अपने से, नाइन परसेंट पूरी तरह से छोड़ देंगे, छोड़ दिया भाई, जीरो नंबर आए, बधाई। ये क्वेश्चन तो बहुत टफ था, this was the toughest toughest question, ये मेरे को याद है अच्छे से। ये क्वेश्चन तो बहुत टफ था। एक परसेंट बच्चे का सही है और four point six six percent बच्चों का पार्शियली करेक्ट है। आप सोच के देखो कितना टफ। छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं भाई, एमसीक्यू में तो पिछली बार भी हगा था हमने, कोई दिक्कत है क्या? एमसीक्यू में पिछली बार भी हगा था, छोड़ दो। कोऑर्डिनेट का बहुत टफ क्वेश्चन था वो, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं, एट परसेंट बच्चों का ये सिंगल करेक्ट है। और पेपर टू देखो हमेशा टफ आता है, 8.7 का करेक्ट है, 6.85 का पार्शियली करेक्ट है, 14% का। ये क्वेश्चन भी हम लोगों ने छोड़ दिए, तीन क्वेश्चन में से तीनों छोड़ दिए। बहुत खराब सिचुएशन चल रही है भाई। अब इसको देखो, 21% बच्चों का ये क्वेश्चन सही है। चौथे क्वेश्चन पे हम लोग आ गए। पहला क्वेश्चन है जिसको हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। और सही में ये इजी क्वेश्चन था थोड़ा सा, ये क्वेश्चन थोड़ा सा इजी प्रतीत हो रहा है, देखते हैं बाकी तो अपन लोग सॉल्व करके करेंगे तभी पता चलेगा, सॉल्व करेंगे तभी पता चलेगा। Consider two straight lines each of which is tangent to both the circle, right, both. चलो इसको ना ऐसे नहीं करेंगे, इसको ज्योमेट्री से नहीं करते, इसको ध्यान से देखते हैं। Consider two straight line each of which is tangent to both, तो इन दोनों से टेंजेंट है। Let these lines intersect at point Q, निकाल लूंगा मैं। Consider the ellipse whose center is at origin 0, 0 and whose major axis is OQ. If the length of minor axis of this ellipse is root 2, which of the following statement are true? ये देखो, अब आपको बहुत इजी कॉमन टेंजेंट का क्वेश्चन है, आप दिमाग लगाओ, इसकी टेंजेंट ये होती है वन बाय एम, ये पैराबोला की टेंजेंट है, ठीक है, और सर्कल की जो टेंजेंट होती है ना वो ये होती है, ए कितना है one by root two under root of one plus m square, ठीक, यही होती है। अब मैं क्या करूंगा, इन दोनों को इक्वेट कर दूंगा, one by m square is equal to half one plus m square, तो two is equal to m square plus m की पावर फोर, तो एम की power four plus m square minus two is equal to zero, m square plus two, m square minus one is equal to zero. अब मैं आपको सिखाऊंगा कि ये क्वेश्चन क्यों आसान है, अब मैं आपको सिखाऊंगा कि ये क्वेश्चन क्यों आसान है। वन और माइनस वन आ गया, दिमाग लगाओ, ये पैराबोला है, ये आपका सर्कल था, इनकी जो टेंजेंट आएंगी वो एक्स एक्सिस पर ही इंटरसेक्ट करेंगे ना, बाय सिमेट्री, ठीक है, और एक की स्लोप वन है, एक की माइनस वन। अब आप देखना, एक की स्लोप वन है, एक की माइनस वन। अब मैं आपको कितना स्टाइल से ये निकाल के दूंगा, देखो कहां इंटरसेक्ट कर रही है वो, ठीक है। Consider the ellipse intersected point Q, तो ये पॉइंट आपका क्यू है, ये पॉइंट आपका क्यू है, ठीक। अब आप देखिएगा, स्लोप वन है तो ये एंगल 45 डिग्री है, ये एंगल भी 45 डिग्री है, तो डायरेक्टर सर्कल पे लाई करेगी, डायरेक्टर सर्कल पे लाई करेगी ना, जीरो कॉमा जीरो। अब इसका director circle x square plus y square equal to one है, तो ये point minus one comma zero आ गया, ये point hundred percent minus one comma zero आएगा। अब Q minus one comma zero आ गया, ठीक है, Q minus one comma zero आ गया, semi major axis is O Q. अब ये आपका एलिप्स है, ठीक है, तो इसकी मेजर एक्सिस ये वन कॉमा जीरो आ गया। अब मैं सर्कल को गायब कर देता हूँ, बीच में से सर्कल को गायब कर देता हूँ, है ना, इन टेंजेंट्स को भी गायब कर देता हूँ क्योंकि मैंने निकाल ही दिया है वो तो। ठीक है, ये आपका है। अब इलिप्स का जो माइनर एक्सिस है वो वन बाय रूट टू है, रूट टू है, तो ये, ये लेंथ वन बाय रूट टू आ जाएगी, ये लेंथ वन बाय रूट टू आ जाएगी। तो ए आपका वन है, बी आपका वन बाय रूट टू है, आपका एलिप्स की इक्वेशन क्या आ गई बस। तो x square plus two y square equal to one, ये आपका एलिप्स है। अब इसेंट्रिसिटी पिसेंट्रिसिटी सब निकाल दो, राइट। लेटस रेक्टम क्या होती है, टू बी स्क्वायर बाय ए। भाई इसेंट्रिसिटी निकाल देता हूं मैं तो। इसेंट्रिसिटी क्या आएगी, under root of one minus b square upon a square, तो वन बाय रूट टू आ गई इसेंट्रिसिटी, वन बाय रूट टू आ गई। Latus rectum two b square by a होता है, two into b square by a, one आ गया। ए ऑप्शन कतई करेक्ट है, ए ऑप्शन कतई करेक्ट है, है ना, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया। ठीक है, इजीली निकल गया ना यार। इसेंट्रिसिटी ये तो गलत हो गया। अब सी और डी में से एक करेक्ट होगा। The area of region bounded by ellipse between the lines one by root two and x equal to one. ठीक है, अब इलिप्स निकल गया आपका बाउंडेड बाय। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा यहाँ पे लेंदी हो जाएगा, बट समय है। आप देखो ना, मैंने जिस तरह से किया ना वैसे बच्चों ने किया होगा। पहले तीन क्वेश्चन तुरंत छोड़े होंगे। अब इस क्वेश्चन में आपके पास बजट सात आठ मिनट का हो गया ना, सात आठ मिनट का बजट हो गया आपके पास। ठीक है, the area of region bounded by ellipse between the line x equal to one by root two और x equal to one, x equal to one by root two, ये x equal to one, x equal to one by root two यहां कहीं आएगी ये। ठीक है, इलिप्स बिटवीन द लाइन, तो ये वाला एरिया है, ये एरिया है कुल मिला के, कुल मिला के ये वाला एरिया ट्वाइस ऑफ, कैसे करेंगे इसको, ट्वाइस ऑफ एक्स कहां से कहां तक जाएगा, वन बाय रूट टू से वन। ठीक है, तो आपका ये कितना हो जाएगा, half under root of one minus x square. ठीक है, मतलब ये आएगा एक minute, two y square is equal to one minus x square, तो ये कितना हो गया one by root two into under root of one minus x square. ठीक है, under root of one minus x square. बस इसको इंटीग्रेट कर देंगे अब अपन। इसको इंटीग्रेट करना तो सबको आता ही है, स्टैंडर्ड फॉर्म है, है ना, under root of one minus x square. ठीक है ना, इसको मस्त इंटीग्रेट कर दो आप, आंसर आ जाएगा, स्टैंडर्ड फॉर्म है, बाय पार्ट से करते हैं इसको। तो इसका आंसर बेसिकली सी डी में से सी आ जाएगा। तो ये चार नंबर आपको मिल गए, बधाई हो भाई। तो अभी तक आपका चार में से सोलह, सोलह में से चार नंबर का जुगाड़ हुआ है बस, सोलह में से केवल चार नंबर का जुगाड़ हुआ है आप। ठीक है, ठीक है, चलिए अब अगला क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। अब ये देखो एक परसेंट बच्चे का सही है, ये क्वेश्चन हम लोग फिर से छोड़ देंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, फिर से छोड़ दो इसको, कोई दिक्कत नहीं, फिर से छोड़ दो। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स, 2.95, ये देखो पार्शियली करेक्ट हो गया। अब इसके अंदर है ना देखो 31% बच्चों का पार्शियली करेक्ट है, इसलिए इस क्वेश्चन को हमें उठाना चाहिए। कौन कौन से ऑप्शन इसके अंदर पार्शियली करेक्ट हो सकते थे, ठीक है। ट्वाइस डिफरेंशिएबल फंक्शन दे रखा है और ये हमें f of pi by six minus pi by twelve दे रखा है, ठीक है। टी टेंडिंग टू एक्स है तो टी पे लिमिट है, तो टी के रेस्पेक्ट में अगर हम इसको डिफरेंशिएट करें, एल हॉपिटल लगाएं, एल हॉपिटल यहाँ पे लगा देंगे हम लोग, तो एफ डैश एक्स नहीं, f x into cos t minus f dash t sine x, बाकी तो कांस्टेंट बना जाता है ना, ये वन आ गया, ठीक है। अब इसमें एक्स डाल दो तो f x cos x minus f dash x sine x essentially sine square x आ गया, साइन स्क्वायर एक्स आ गया, ठीक है ना, ये आ गया, ठीक है। अब इसको इंटीग्रेट कर दो, है ना, ये कितना आ गया, y cos x minus y dash sine x, तो इसको नीचे ले आया मैं, ये टेन एक्स, ये बेसिकली टेन एक्स बन गया, है ना, समझ, या फिर इसको ऐसे कर दो ना, देखो आप तो पहले इसको पूरा लिखो, लीनियर बनेगी ना, ये लीनियर बनती है, देखो आप y cos x minus y dash sine x is equal to sine square x, sine x से डिवाइड होगा माइनस साइन एक्स, तो y dash minus cot x या cos x upon sine x into y minus sine x से डिवाइड किया है तो माइनस साइन एक्स, ठीक। अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर ले लेंगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर ले लेंगे, ठीक है। और देखो अगर मान लो आप ये f of pi by six minus pi by twelve है, ठीक है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर ले लेंगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर लेने पे क्या आएगा, integration of minus cos x upon sine x d x, ठीक है। तो ये कितना हो गया, एल एन साइन एक्स का माइनस, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, वन बाय साइन एक्स कुल मिला के इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा, वन बाय साइन एक्स कुल मिला के इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा, तो वन अपॉन साइन एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो ये कितना हो गया, y upon sine x is equal to minus x plus c, तो y कितना हो गया, Minus x sine x plus c. अब माइन अब साइन एक्स भी आएगा, सी साइन एक्स, ठीक है। पाई बाय सिक्स डालो यहाँ पे, पाई बाय सिक्स डालने पर ये कितना आ रहा है, माइनस पाई बाय ट्वेल्व, ठीक है। पाई बाय सिक्स डालने पर ये कितना आ रहा है, minus pi by twelve plus c by two, तो सी की वैल्यू जीरो आ गई, सी की वैल्यू जीरो आ गई, तो आपका y जो है ना वो माइनस एक्स साइन एक्स आ गया। बस अब मस्त डाल दो आप यहाँ पे, सब चीजें सॉल्व कर दो। पाई बाय फोर कितना आ रहा है चेक करो, पाई बाय फोर पे ये कितना आ गया, minus pi by four into one by root two, तो minus pi by four root two आएगा। ए ऑप्शन गलत हो गया, ट्रू पूछा है इसके अंदर, ठीक है। अब अब तो हो ही जाएगा सॉल्व, बट इसके अंदर देखो एक और दो है ना, देखो ये पूरा करेक्ट है, ये एक नंबर, ये तीन ऑप्शन करेक्ट है इसमें, बी सी डी इसका मतलब इसका आंसर होगा। तो कुछ बच्चों का एक सही है, कुछ बच्चों के दो सही है, कुछ तीन तो बहुत कम लोगों के सही है। तो देखो बी सी डी इसका आंसर हो गया, ये तो गलत निकाल दिया था हमने। तो बी सी डी में से बी थोड़ा सा निकालना आसान है, फॉर ऑल एक्स एक्सपेंशन से कर देंगे इसको, है ना। इसमें एक्स को क्या डाल देंगे अपन, एक्स को भाई जीरो से पाई है ना, एक्स को x minus x cube by x minus x cube by six डाल दो, तो ये कितना हो जाएगा, एक्स की power four by six minus x square, तो उससे छोटा आ गया एक्सपेंशन की वजह से, तो बी ऑप्शन इसलिए करेक्ट आ गया होगा बच्चों का, correct. X minus x cube by six expansion होता है। तो भाई इसमें तो ना एक दो नंबर ही मिलेंगे यार, ठीक है, बट इसको एक बार हटा देते हैं, मान लो कि अपने तो नहीं मिला नंबर एक, टू पॉइंट नाइन फाइव था, एक भी नंबर नहीं मिला, चार नंबर आए हैं कुल मिला के अभी तक। मैं तो बिल्कुल पैसिमिस्टिक ले रहा हूँ ना, तो अभी तक देखो चार नंबर हुए मेरे चौबीस में से, बर्बादी छारी, ठीक है, एक दो एक दो नंबर इधर उधर आ जाते तो ठीक है। अब हम लोग अगले सेक्शन पे जाएंगे, न्यूमेरिकल। इसमें दे रखा था truncated round off to the second decimal, ठीक है, इस तरीके से हमें करना होता है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चन है one by root one plus root three. अब देखो पंद्रह प्रतिशत बच्चों का ये क्वेश्चन सही है। एक राउंड में इसको छोड़ देते हैं, एक बार एक राउंड के अंदर इसको छोड़ देते हैं, ठीक है। अब ये देखिए ट्वेंटी एट परसेंट वाले भी तो हैं यार, कर सकते हैं ना इनको भी हम लोग, इनको भी तो कर सकते हैं, ट्वेंटी एट परसेंट वाला है। Let P be a matrix of order three cross three such that all the entries are then the maximum possible value of determinant of P is. ठीक है, डिटर्मिनेंट ऑफ P की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है। अब इसके अंदर है ना देखो, आप सेट करोगे इसको, जैसे मान लो आपने इसको ए बी सी सिमेट्रिक दे रखी है क्या, नहीं दे रखी, A B C D E F G H I, right. आप ये चीज सोचोगे। अब आप लो, आप लोगों ने इसकी डिटरमिनेंट की वैल्यू क्या लिखी, E I minus F H plus B into F G minus D I plus plus C into D H minus E G. अब देखो आपका बेसिक अजम्पशन क्या है, आप इसको है ना देखो ये तीन है, इनको सबको वन रखने की कोशिश करोगे और होप करोगे कि ये सब टू टू जनरेट हो जाए, ये सब टू टू जनरेट हो जाए, ये सब टू टू जनरेट होने के लिए इन दोनों को वन रखना पड़ेगा, इसको इसको एक को माइनस वन और एक को वन रखना पड़ेगा, ऐसा ही होगा ना। तो देखो ई और आई मान लो ए बी सी सब वन हो गए एक बार के लिए। अब ई आई को अगर मैं वन करूं तो ई और आई दोनों वन वन हो सकते हैं, माइनस वन हो सकते हैं। अगर ये वन हो गया, अब आप सोच के देखना, देखो मान लो ये वन है और ये भी वन है, ये वन है और ये भी वन है, और अच्छा हाँ ये चीज भी देखो, इसको इसको इसमें इतनी हाई प्रोबेबिलिटी पता है क्यों है, इसका आंसर टू फोर या सिक्स ही हो सकता है, मतलब ये अजम्पशन है, अगर इनमें से कोई वन हो गया तो अलग बात है, मतलब मैक्सिमम सिक्स हो सकता है, तो आंसर बेसिकली यही होंगे। और बच्चों ने देख लिया होगा कि यार क्या क्या बन सकते हैं, one two three four five six, तो इसलिए थोड़ा सा तुक्के में भी नंबर आ सकते हैं इसके अंदर। अब आपको रीजनिंग करनी पड़ेगी इसके अंदर, जैसे मान लो ई और आई को आपने वन ले लिया, एफ को, अब देखो आपने यहाँ पे एफ को मान लो माइनस वन लिया और एच को वन ले लिया, तो आपको देखो एफ को आपने माइनस वन लिया तो जी को आपको माइनस वन लेना पड़ेगा, तभी आपका ये वन बनेगा, ठीक है। अब आई को आपने वन लिया है तो डी को आपको माइनस वन लेना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो आप फोर जनरेट कर चुके, अब बाकी की वैल्यूज अपने आप सेट हो चुकी है, ये माइनस वन है, एच की वैल्यू वन है, ठीक है, तो ये बाकी की वैल्यू अपने आप सेट हो चुकी है। ई कितना है वन, जी कितना है माइनस वन, तो ये तो कैंसिल हो गया, तो फोर तो आप बना ही चुके हो, फोर तो आपका बन ही गया, ठीक है। और मेरे हिसाब से सिक्स इसमें बनेगा नहीं शायद, या बनेगा क्या, देखो फोर बन गया, बस फोर ही आंसर, देखो सिक्स तो बनेगा नहीं। सिक्स इसके अंदर बनाने के लिए आपको तीनों को वन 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 करना पड़ेगा, तीनों को टू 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 करना पड़ेगा, बनेगा ही नहीं वो। आप मतलब हिट एंड ट्रायल से देख सकते हो, देखो आपको सफिशिएंट टाइम होगा हिट एंड ट्रायल करने का, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चन छोड़ के बैठे हो आप। तो यहाँ पे तीन नंबर फिर से आ गए आपके, ठीक है। तो चार प्लस तीन अभी तक सात हुए हैं आप, सात कितने में से चौबीस और छह तीस, तीस में से सात नंबर हुए हैं अभी तक, ठीक है। टोटल मिला के थर्टी सेवन हुए हैं अभी तक, फोर्टी एट तक अपने को जाना है, ग्यारह नंबर का जुगाड़ और करना है। अब ये देखो ट्वेंटी वन परसेंट, ये क्वेश्चन भी करना है। मैंने आपको बोला है दोस्तों यार ना, ये चीज़ तो मैंने बोली है आपको, क्या बोली है मैंने कि बेसिकली आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि इंटीजर के क्वेश्चन में क्वेश्चन इजी आते हैं रिलेटिवली, राइट राइट, ठीक है। अब देखिए let X be a set having exactly five elements, number of elements in X कितने हैं five, number of elements in Y कितने हैं seven. If alpha is the number of one one function from X to Y, alpha क्या है X to Y one one function, बीटा क्या है? Onto function from Y to X, onto, ठीक है। अब देखो वन वन अगर आपको बनाना है ना तो इन पांचों को आपको मैपिंग करनी पड़ेगी। तो ये तो कितना देखो सात इंटू छह इंटू पांच इंटू चार इंटू तीन हो गया तो। तो अब देखो आपको क्योंकि फाइव फैक्टोरियल चाहिए ना तो थोड़ा सा दिमाग लगाना आप, है ना। टू इधर ले लो तो ये हो जाएगा इक्कीस इंटू फाइव फैक्टोरियल। थोड़ी सी ये कैलकुलेशन में आपको स्मार्टनेस दिखानी पड़ेगी, ठीक है। अल्फा की वैल्यू तो आ गई भाई साहब। अब बीटा को हम लोग देखते हैं। बीटा क्या है? सात ऑब्जेक्ट आपको पांच में मैप करना है ताकि ऑन टू फंक्शन है। तो वो कैसे हो सकते हैं? Three one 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 या फिर two two one one one, grouping से करेंगे ना। अब देखो ये कितना हो गया, seven factorial upon three factorial, फिर वन फैक्टोरियल चार बार आ रहा है इसलिए four factorial, plus seven factorial upon two factorial दो बार आ रहा है और वन फैक्टोरियल तीन बार आ रहा है, into five factorial, right, into five factorial आएगा क्योंकि इन पांचों को अरेंज तो कर सकते हैं। ये डिवाइड वाली स्टेप है, ये डिस्ट्रीब्यूट वाली स्टेप। सेवन सी फोर पैंतीस होता है, है ना। <clears throat> अब ये कितना हो गया ये चेक कर लो यार, सात इंटू छः इंटू पाँच इंटू चार, चार से चार कैंसिल, फोर्टी टू इंटू फाइव दो सौ दस इंटू फाइव फैक्टोरियल, ठीक है, इंटू फाइव फैक्टोरियल हो गया भैया, क्लियर है ना। तो इससे आपका आंसर देखो कितना हो गया, two forty five minus twenty one. अगर हमने कोई कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं की है तो टू ट्वेंटी फोर आना चाहिए क्योंकि फाइव फैक्टोरियल तो डिवाइड ही हो रहा है। अगर मैंने कोई कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं की है तो टू ट्वेंटी फोर आना चाहिए। वन वन नाइन है, इसका मतलब मैंने कैलकुलेशन मिस्टेक की है, ठीक है, कहीं ना कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक कर दी मैंने, इसका मतलब ट्वेंटी वन तो आप लोगों को समझ में आया ना कैसे होगा भाई। Two twenty, two forty five, one twenty six तो आएगा नहीं, वन ट्वेंटी सिक्स आ सकता है यहाँ पे, forty two into three, one one लेना है ना हमें, seven into six into five into four into three, onto तो मेरे हिसाब से वन वन तो बिल्कुल सही किया हमने ना, एक्स से वाई वन वन फंक्शन हम लोगों ने लिया है। तो इसको अगर मैं करूंगा तो जैसे one two three four five, और इधर ले लो आप A B C D E F G H, इसको आप सात तरीके से दे सकते हो वैल्यू, इसको छः, इसको पाँच, इसको चार, इसको तीन, तो पाँच चार तीन दो, एक सौ बीस हो गया, दो इधर, तो इक्कीस इंटू फाइव फैक्टोरियल, ये तो बिल्कुल सही लग रहा है मुझे, इसमें मुझे कोई भी गड़बड़ नहीं लग रही है। यहाँ पे मैं कैलकुलेशन फिर से कर लेता हूँ एक बार, टू फैक्टोरियल दो बार आ रहा है और वन फैक्टोरियल तीन बार आ रहा है, तो इसलिए डिवाइड बाय थ्री फैक्टोरियल हुआ यहाँ पे, थ्री फैक्टोरियल वन फैक्टोरियल की पावर फोर सही होना चाहिए यार, seven C four seven six five four सही है, ये थ्री फैक्टोरियल से कैंसिल कर दिया मैंने, और two hundred ten plus thirty five into five factorial, और हमसे पूछा one by five factorial into beta minus alpha. Beta मेरा कितना रहा है forty two into five, one one nine के लिए मुझे इसको वन, ये वन फोर्टी चाहिए था, वो वन जीरो फाइव आता। इसमें एक एक्स्ट्रा, अरे यार मैंने एक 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 टू मिस कर दिया। टू फैक्टोरियल दो बार आ रहा है तो उसका भी तो एक टू फैक्टोरियल आएगा ना, ऐसे ही सिली मिस्टेक हो जाती है और क्या। टू फैक्टोरियल दो बार आ रहा है तो उसका भी एक टू फैक्टोरियल आएगा, तो ये एक सौ पाँच, तो ये one forty into five factorial हो गया, तो वन फोर्टी माइनस ट्वेंटी वन कितना हो गया, वन वन नाइन। तो आंसर ये आना चाहिए था। देखो आपके पास सफिशिएंट टाइम होगा, मैं थोड़ा जल्दी जल्दी कर रहा हूँ इसलिए सिली मिस्टेक हो गई। आप लोगों ने अगर अच्छे से किया होगा तो आपकी ये सिली मिस्टेक नहीं होगी। बेसिकली दो बार दो फैक्टोरियल लिया तो एक डिनोमिनेटर में दो फैक्टोरियल और आएगा ना, तो आप लोगों का कितना आ गए, तीन नंबर और हो गए, तो दस में से मतलब कितने हो गए, नौ, नौ प्लस चौबीस, थर्टी थ्री में से अभी तक दस नंबर का जुगाड़ हुआ है। थर्टी थ्री में से केवल दस नंबर का जुगाड़ हुआ है अभी तक, थर्टी थ्री में से केवल दस नंबर का जुगाड़ हुआ है, ठीक है। चलिए अब d y by d x ये आपको दे रखा है, ये मेरे को इजी लग रहा है, यस twenty one point six five percent बच्चे ये क्वेश्चन करके आए, थर्टी थ्री थाउजेंड बच्चों का ये क्वेश्चन सही है। आर से R differentiable function with f zero equal to zero, y equal to f x satisfy. अब आप देखो ना ये क्या है, डी वाई, आप इसको ऐसे कर दोगे ना, five y plus two into five y minus two is equal to x. Partial fraction किया आप लोगों ने, डी एक्स पार्शियल फ्रैक्शन किया, one upon five y minus two minus one upon five y plus two, total कितना हो गया वन बाय, तो वन बाय फोर इंटीग्रेट करोगे तो l n five y minus two upon five minus l n five y plus two upon five, ठीक है। तो कितना हो गया one by twenty into l n five y minus two upon five y plus is equal to x plus c, ये हो गया। अब क्या दे रखा है मुझे, y equal to zero, f of zero equal to zero दे रखा है, ठीक है। तो ये वन आ जाए, मतलब basically five y minus two upon five y plus two, मतलब मेरा y भी जीरो दे रखा है ना उस समय, एफ ऑफ जीरो। अपन इसको एक काम करते हैं, ये मॉड आता है ना क्योंकि, तो five y minus two upon five y plus two e की पावर ट्वेंटी एक्स इंटू सी हो गया, राइट। तो minus one is equal to c आ गया, तो सी की वैल्यू माइनस वन आ गई। तो five y minus two upon five y plus two is equal to minus e की पावर ट्वेंटी एक्स आ गया।
ये मेरा फंक्शन है। अब x tending to infinity पे, x tending to minus infinity पर y की वैल्यू क्या आएगी। अब x tending to minus infinity पे देखो ये जीरो पे टेंड करेगा तो y की वैल्यू टू बाई फाइव आ जानी चाहिए, बस टू बाई फाइव आनी चाहिए, पॉइंट फोर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी देखो डुएबल था, है ना, मतलब क्योंकि लिमिट विमिट के अंदर थोड़े से ईजी, भाई इतना ईजी इंटीग्रेशन था, लिमिट के अंदर भी मस्त टू बाई फाइव आ गया। भाई मैंने कैसे किया इसको देखो, ये जीरो आ गया भाई, x tending to minus infinity पे e की पावर माइनस इन्फिनिटी जीरो पे टेंड करता है, तो ये भी जीरो पे टेंड करना चाहिए। Five y minus two zero पे टेंड कैसे करेगा जब y की वैल्यू टू बाई फाइव होगी, y ही तो एफ एक्स है, तो टू बाई फाइव आपका आंसर आ गया, करेक्ट। तो आप लोगों का दोस्तों कितने नंबर का जुगाड़ हो गया, नौ दस तेरह नंबर का जुगाड़ हो गया, तेरह नंबर का जुगाड़ हो गया है आउट ऑफ थर्टी सिक्स, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन पे आता हूं मैं, ग्यारह क्वेश्चन, इक्कीस परसेंट, देखो इक्कीस percent log e f four ये आप लोगों को दे रखा है। Differentiable function with f of zero equal to one and satisfying the equation f of x plus y is equal to f x f dash y plus f dash x, ठीक है। अब देखो इसके अंदर मैं y को जीरो डाल, तो f x is equal to f x into f dash zero plus f dash x f of zero, one दे रखा है, ये आ गया आपका, ये देखो मस्त इक्वेशन बन गई ना। तो ये कितना आ गया, f dash x is equal to f x one minus f dash zero, तो l n f x is equal to one minus f dash zero into x plus c आ गया। तो एफ एक्स बेसिकली ई की power one minus f dash zero x plus c. अब इसमें देखो एक्स और वाई दोनों को मैं जीरो डालूंगा तो f of zero is equal to f of zero जो कि वन है, f dash x plus f dash zero, sorry f dash zero, ये आ गया। एफ ऑफ जीरो वन दे रखा है तो एफ डैश जीरो इसेंशियली आपका हाफ आ गया, तो ये डाल दो, तो ई की power x by two c one e की पावर एक्स बाई टू आ जाएगा एफ एक्स, ठीक है। अब एफ ऑफ जीरो हमें वन दे रखा है तो सी वन वन ही आ गया, तो एफ एक्स आपका ई की पावर एक्स बाई टू आ गया। अब लॉग ले लो, एफ ऑफ फोर भी लेना है, तो एफ ऑफ फोर आपका कितना आ गया ई स्क्वायर, लॉग लोगे तो टू आ जाएगा, टू आंसर आना चाहिए इसका, टू आंसर इसका है। ये तीन नंबर भी मेरे हिसाब से इजी थे, ये तीन नंबर भी मेरे हिसाब से बहुत इजी थे, इजीली गेटेबल है ये टू टू नंबर।
ठीक है, तो आपका देखो दोस्तों 16 नंबर का जुगाड़ हो गया out of 39, out of 39 16 number का जुगाड़ हो गया। देखते हैं अब आगे कैसा रहता है। अब ये देखो 11% करना ही नहीं है, 11% थोड़ी होगा भाई, 11% वाला क्वेश्चन थोड़ी होगा। ठीक है, अब ये क्वेश्चन देखो वेक्टर का 14% है, एक राउंड में इसको भी छोड़ दो। आहा, ये क्वेश्चन देखते हैं 7.99। अब ये पता नहीं क्यों बच्चों को आता ही नहीं है ये वाला क्वेश्चन, वैसे बहुत ईजी होता है बट पता नहीं ये बच्चे के बच्चों को नहीं आता। वैंडरमॉन्स आइडेंटिटी का है, बट 11% है तो 7% तो छोड़ दो इसको। तो भाई अभी तक है ना ठीक 48 में से 48 में से दोस्तों हमारे कितने नंबर का जुगाड़ हुआ है अभी तक, 16 नंबर का जुगाड़ हुआ है, थर्टीन, थर्टीन का जुगाड़ हुआ है। 48 में से केवल 13 नंबर का जुगाड़ हुआ है, राइट। इतने सारे क्वेश्चन तो हम लोगों ने छोड़ दिए। अब ये देखो क्या महान क्वेश्चन है। अब ये क्वेश्चन देखो बहुत लोगों के सही होते हैं, उसका रीजन पता है, लिस्ट मैचिंग क्वेश्चन है। लिस्ट मैचिंग क्वेश्चन है, एक ऑप्शन को मैच करना होता है। देखो पी का 444 है, 2323, तो मैं बेसिकली है ना देखो पी को सॉल्व नहीं करूंगा। पी मुझे क्या दे रखा है, range of F is, F क्या दे रखा है। अब देखो इसमें मैंने ई वन को सॉल्व किया, ई वन को सॉल्व किया तो मेरा x into x minus one है ना, तो माइनस इन्फिनिटी से जीरो, यूनियन वन से इन्फिनिटी आ गई, ये दे रखा है मुझे एफ एक्स। ठीक है, अब मुझे इसकी रेंज देखनी है, एक्स देखना, x upon x minus one की रेंज क्या होगी। ठीक है, ऑब्वियसली ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, है ना। एक्स इसको माइनस वन प्लस वन किया तो one plus one upon x minus one. ठीक है, अब वन से बड़े पर आप देखो कुल मिला के वन नहीं हो सकता, बस वन नहीं हो सकता तो ये जीरो गायब हो जाएगा, इसके इसके इंटरवल में से जीरो गायब हो जाएगा। ठीक है, तो ये आएगा पी का फोर आंसर आएगा, बिल्कुल पी का फोर आंसर ही आएगा। देखो जीरो गायब हो गया क्योंकि आपका मतलब वन भी गायब होना चाहिए, तो फोर तो नहीं आएगा, थ्री आएगा क्या? नहीं, थ्री तो नहीं आएगा। पी का द रेंज ऑफ एफ पूछा है ना, फंक्शन is defined by this. ठीक है, तो ये कितना आ गया एल एन ऑफ, हाँ तो L N of one plus one upon x minus one, तो वन नहीं हो सकता, ये फंक्शन कभी भी वन नहीं हो सकता। अब ये फंक्शन कभी भी वन नहीं हो सकता, तो एल एन वन जीरो होता है, तो इसलिए इस पी का आंसर तो फोर आएगा, पी का आंसर फोर आ गया। अब देखो उससे आपका एस अगर आप सॉल्व कर दोगे ना तो पक्का आंसर निकल जाएगा। एस सॉल्व करो, the domain of G is, G E two से आर डिफाइंड है, ई टू क्या है, x belongs to E one sine inverse, sine inverse this, ये रियल नंबर है, तो इसका मतलब L N x upon x minus one should lie between minus one से वन, तो x upon x minus one या फिर one plus one upon x minus one should lie between minus one by e से वन बाई, राइट, यही आएगा। One upon x minus one कहां से कहां तक हो गया, minus one minus e upon e से one minus e upon e तक, ये आ गया, करेक्ट, ये आ गया। तो ई टू ये है। अब डोमेन साइन इनवर्स, ओहो यही फंक्शन दे रखा है क्या, यही फंक्शन दे रखा है, तो कुल मिला के आपको तो आपको तो ई वन में से इसका इंटरसेक्शन निकालना है, ई वन में से जहां पे ये डिफाइंड हो जाए, ठीक है। तो अब आप अगर ध्यान से देखेंगे ना तो ये दोनों ही वैल्यू नेगेटिव है, ये भी नेगेटिव है, ये भी नेगेटिव है। तो आप मस्त एक काम कर सकते हो, अगर ये सारी वैल्यू नेगेटिव है ना, हाँ, तो आप है ना रेसिप्रोकल लो एक बार। देखो जैसे आप सोचो ये सारी वैल्यू नेगेटिव है, एक बार के लिए आप ऐसा सोचो सारी वैल्यू नेगेटिव है, तो ये x की वैल्यू भी नेगेटिव आनी चाहिए आपकी, x की वैल्यू नेगेटिव आनी चाहिए, आप समझ रहे हो। तो वन नहीं हो सकता, सिक्स हो सकता है, सिक्स नेगेटिव है क्या, सिक्स भी नेगेटिव नहीं है, फाइव भी नेगेटिव नहीं है। चलो इसको करके देखना पड़ेगा आप अपने को, ठीक है। मतलब ये आपका one upon minus one by e की पावर माइनस वन, ओहो मैंने ये गड़बड़ कर दी ना, वन बाई ई से ई जाएगा, पूरा ही गलत कर दिया मैंने इसको, क्योंकि एल एन जब निकलेगा तो ये वन बाई ई से ई रहेगा, तो one upon x minus one आपका ई माइनस वन से one by e minus one आएगा, ठीक है। तो ये देखो नेगेटिव और पॉजिटिव में तोड़ देंगे इसको, जब ये पॉजिटिव है तो one upon x minus one less than equal to e minus one है, ठीक है। तो x minus one greater than equal to one upon e minus one हो जाएगा, तो x greater than equal to one plus one upon e minus one हो जाएगा जब पॉजिटिव है तो x, तो ये कितना हो गया e upon e minus one, बस तो वन आंसर आएगा इसका। आपको ऐसे ही मैच करना होता है, देखो पार्शियल सॉल्व करना होता है, पूरा सॉल्व करने जाओगे बर्बाद हो जाओगे। तो इसका आंसर ए होना चाहिए, गलत हो गया तो देखेंगे फिर, मगर अभी तक तो मुझे यही लग रहा है कि ए है, ए ही निकला, आप समझ रहे हो। ऐसे मैं तो देखो लिस्ट मैचिंग के क्वेश्चन को हमेशा पार्शियली सॉल्व करता हूँ। लिस्ट मैचिंग क्वेश्चन है कितने नंबर के, तीन तीन नंबर के हैं क्या? तीन नंबर के हैं दोस्तों, तीन नंबर आ गए आपके, सोलह नंबर का जुगाड़ हो गया आपका। नहीं नहीं सोलह नहीं, कितने हो गए, तेरह का था ना, हाँ अब सोलह का हुआ है जुगाड़, इक्यावन में से सोलह का जुगाड़ हो गया। पेपर टफ है, देखो पेपर टू ज्यादा टफ है, सोलह नंबर का जुगाड़ हुआ है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अ कमिटी, अरे बाप, 59% बच्चों का सही है, 59% बच्चों का, समझ रहे हो। तो ये क्वेश्चन तो मैं सॉल्व भी नहीं करूंगा और आपको बता दूंगा कि ये तो करना ही चाहिए। 59% का तो ये तो करने की जरूरत ही नहीं है मुझे। कितना हो गया, 19 का जुगाड़ हो गया आउट ऑफ 50। इसको तो मुझे सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। 59% बच्चों का सही है ये। बहुत सिंपल सिंपल परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन के चार क्वेश्चन दे रखे।
ठीक है, 46% बच्चों का सही है, 46% बच्चों का सही है, समझ रहे हो आप, 46% बच्चों का सही है। एक मिनट रुको यार, ये होता है देखो एक मिनट, ये होता है रॉन्ग, ये अनअटेम्प्टेड, ये करेक्ट है ना, तो लास्ट वाला करेक्ट होता है, ठीक है। तो 59% था, इसलिए मैंने किया है, बिल्कुल सही है। ये 46% बच्चों का सही है, ये क्वेश्चन भी 46% बच्चों का सही है। तो आप देखो 19 नंबर का जुगाड़ हो चुका है, तो बेसिकली आपके 49 तो आ ही चुके हैं, 30 पहले गए थे, 19 इसमें हो गए, ठीक है। अब इसके अंदर देखो, इसके अंदर मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, चलो मैं तो सॉल्व भी नहीं कर रहा, पी के अंदर तो यही आएगा, इतने सारे में है। क्यू को सॉल्व करके पूरा क्वेश्चन हो जाएगा, क्यू को सॉल्व कर देते हैं। क्यू क्या है, the eccentricity of H is X, ये दे रखा है देखो, eccentricity X square by A square minus Y square by B square equal to one. ये एक hyperbola in the X Y plane whose conjugate axis LM subtend angle of 60 degree at one of its vertices n। ठीक है, तो देखो कॉन्जुगेट एक्सिस 60 डिग्री बना रही है, तो ये आपका एसेंशियली 30 डिग्री हो गया। तो ये b है, है ना, ये b by two है बेसिकली, ये a by two है, तो b upon a आपका टेन थर्टी डिग्री हो गया। 1 plus b square by A square होता है, तो टू बाई रूट थ्री इसका आंसर आ गया। तो ये कितना इजी हो गया भाई, देखो इसीलिए सही हुआ हो गया। थर्ड आंसर आएगा इसका, क्यू का 3, बी आंसर, इसलिए सबका सही हुआ हो गया, एक लाइन में हो गया, देखो कितना इजी है, बी आंसर आ गया, देखो मस्त, 3 नंबर का जुगाड़ हो गया, 22 नंबर आ गया, 22 नंबर आ गए भाई साहब, बधाई हो, 57 में से 22 नंबर की बधाई हो आप लोगों को, ठीक है। अब ये क्वेश्चन 25% बच्चों का सही था, 25% बच्चों का सही है। अब इसके अंदर देखो क्या करना है हमें, function F four is differentiable continuity बात कर रहे हैं। इसके अंदर भी देखो मैं किसको सॉल्व करूंगा, सब में दो दो तो है ही यार, मतलब जैसे मेरे को एस को सॉल्व नहीं करना है इसके अंदर, मैं इसमें आर को सॉल्व करता हूँ, पी और आर को सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ, जो सबसे ईजी फंक्शन है ना, ठीक है। और कहाँ दे रखी है मुझे, जीरो पे ही बात चल रही है सब जगह, सब जगह जीरो पे बात चल रही है। अब देखो ये इवन फंक्शन है एफ वन एक्स, तो जीरो पर इसकी वैल्यू साइन जीरो है, राइट, नेगेटिविटी इसके अंदर आएगी नहीं कहीं पे भी, तो वन का आंसर तो 2 और 4 दोनों होना चाहिए मेरे साथ, मतलब 4 होना चाहिए इसका आंसर। तो बस मेरे को अब कुल मिला के क्यू सॉल्व करना है, क्यू करता हूँ, क्यू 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 थोड़ा टफ लग रहा है, आर लग करता हूँ, आर टफ ही है वैसे तो यार। क्यू और इसमें चलो क्यू ही करते हैं, सेकंड वाला क्वेश्चन करते हैं, सेकंड वाला है ना, sine x upon tan inverse x, ठीक है, assume values in minus pi by two से पाई बाई टू। अब जीरो पर देख लो, जीरो पर आपका ये कितना आएगा, मॉड साइन एक्स, तो इसको एक्स ग्रेटर देन जीरो में ये टेन इनवर्स एक्स आएगा जो कि वन होता है। ओहो, ये तो कंटिन्यूस ही नहीं है, सेकंड वाला कंटिन्यूस नहीं है, सेकंड वाला का आंसर वन आ गया, सेकंड वाले का आंसर वन आ गया, एफ टू का बेसिकली, क्यू का आंसर वन आ गया, तो आपका ये आंसर तो आएगा। अब मैंने पी में क्या चूज किया था, ये आंसर आ गया, अपन ने बोला था सब कुछ है, तो बी आंसर बोल रहे हैं, डी आंसर ले लो, हक दिया ना देखो अपन, टू आंसर आएगा, not differentiable at x equal to zero, तो एक्स इक्वल टू जीरो पर डिफरेंशिएबिलिटी चेक करनी पड़ेगी, कर देते हैं। पी की, पी की डिफरेंशिएबिलिटी हमें चेक करनी पड़ेगी। अब ये देखो, जैसे ये मस्त फंक्शन है ना, इसको लिखो कॉस ऑफ अंडर रूट, मैं समझ गया ये क्यों गड़बड़ है, मैं समझ गया ये क्यों गड़बड़ है। इसको करोगे ना तो ये into one upon two root one minus e की पावर माइनस एक्स स्क्वायर आ गया। अब ये जीरो बन रहा है तो इसलिए नॉन डिफरेंशिएबल आ गया, तो ये डिफरेंशिएबल नहीं है, तो इसका आंसर डी आएगा। अब मैं मान लेता हूँ दोस्तों बेनिफिट ऑफ डाउट कि भाई जैसे मैंने गलत किया आपने भी इस क्वेश्चन को गलत कर दिया, जैसे मैंने गलत किया वैसे आपने भी इस क्वेश्चन को गलत कर दिया, मैं ऐसा अज्यूम कर लेता हूँ। तो अब आप देखो कितने नंबर आए आपके, बाईस नंबर। पहले अब बाईस ही मान लो आप, तो दूसरे पेपर में बाईस नंबर आए, पहले पेपर में तीस नंबर आए थे, पचास नंबर की बात हुई थी, बावन नंबर आपके, समझे आप मेरी बात। तो बावन आउट ऑफ 120, और इसमें मैंने आपको मार्जिन भी दिया है, मैंने 36 में से 19 क्वेश्चन सॉल्व किए, अगर आप पूरा देखो तो क्लियर है। तो इस तरीके से अगर आप करते ना पेपर तो आपका बहुत अच्छा हो जाता, ठीक है। तो ये चीज है दोस्तों, आई होप आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो गया कि कैसे आप इसके क्वेश्चंस सही कर सकते थे, ठीक है। So guys I hope this session was highly useful. Please paper में क्वेश्चन सिलेक्शन जो होता है ना, मोस्ट डुएबल क्वेश्चंस, ये जो चीज होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो इस चीजों को आप लोग अच्छे से देखें, हो सकता है 2023 के अंदर आपको ये यूजफुल हो। Thank you, let's crack it.